Everyone, welcome back to Chemfact Education. So in today's chapter we will discuss about the isotope effect. देखा जाए कि आइसोटोप इफेक्ट होता क्या है तो देखो बेसिकली बोला जाता है कि the rate of reaction change with the isotope substitute. मतलब यदि हम किसी मान लो कि सपोज करो कि मेरे पास हाइड्रोजन है और हाइड्रोजन को मैं किसी आइसोटोप उसी के आइसोटोप से यदि सब्सटीट्यूट कर दूं और उसका इफेक्ट जो भी होगा उसको ही हम क्या बोलेंगे, Kinetic Isotope Effect. ठीक है, तो इस चैप्टर में हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, क्या-क्या नहीं पढ़ने वाले हैं, तो पहले ये देख लेते हैं। तो पहले हम बात करेंगे प्राइमरी आइसोटोप इफेक्ट की बात करेंगे और फिर बात करेंगे सेकेंडरी Kinetic Isotope Effect की। तो बेसिकली जो देखो जेई तक मतलब जो अपने पास बोल सकते हैं ट्वेल्थ तक देखा जाता है तो उसकी बात करते हैं हम प्राइमरी आइसोटोप इफेक्ट में। ठीक है, जो सेकेंडरी Kinetic Isotope Effect की बात करते हैं वो हम JAM लेवल, NET, GATE इनकी बात इनमें बात करते हैं। उसका रीजन ये होता है कि अपने पास जो सेकेंडरी Kinetic Isotope Effect होता है उसकी जो अपने पास के एच अपॉन के डी की वैल्यू होती है वो थोड़ी कम होती है। इन the sense मतलब बोल सकते थे वन, वन से लेके वन पॉइंट फाइव तक होती है। ठीक है, इसलिए बोला जाता है कि अपने पास जो सेकेंडरी Kinetic Isotope Effect है वो हायर एजुकेशन मतलब हायर स्टडीज में डील की जाती है, जबकि जो अपने पास प्राइमरी Kinetic Isotope Effect है उसके क्या है कि एच अपॉन के डी की वैल्यू हाई होती है, तो उसका इफेक्ट अपन जेई तक भी समझ सकते हैं। ठीक, तो अब देखो जो इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे प्राइमरी आइसोटोप इफेक्ट देखेंगे, फिर secondary, secondary Kinetic Isotope Effect देखेंगे और उसमें देखेंगे हम normal, normal alpha secondary kinetic isotope effect और inverse secondary kinetic isotope effect, और हम बोलेंगे बीटा मतलब जो अपने पास जो नो, जो अपने पास सेकेंडरी Kinetic Isotope Effect होगा वो एक तो अल्फा पे देखेंगे और एक हम बीटा पे देखेंगे, और जो थर्ड वाला है, जो थर्ड है अपना वो हम बात करेंगे Steric Isotope Effect की। तो मतलब कौन कौन से हो गए, प्राइमरी हो गया, सेकेंडरी हो गया और अपने पास एक हो गया स्टेरिक, और स्टेरिक को हम किसके नाम से भी बोल सकते हैं, रिमोट आइसोटोप इफेक्ट के नाम से भी बोला जाता है। ठीक है, तो ये हम बात करने वाले हैं। ठीक, अब देखा जाए कि जो अपने पास जो, जो अपने पास पोटेंशियल एनर्जी होती है, जब मतलब बोल सकते हैं कि जो अपने पास Kinetic Isotope Effect होता है उसके अंदर पोटेंशियल एनर्जी होती है, उसके अंदर चेंज नहीं होता अपने पास, उसके बेस पे हम नहीं बताते कि भाई इसमें Kinetic Isotope Effect है या नहीं है। तो देख मतलब किसके बेस पे हमें पता लगेगा कि इसमें अंदर Kinetic Isotope Effect है या नहीं है। तो हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं दो, ये हार्मोनिक पोटेंशियल और एनहार्मोनिक पोटेंशियल। तो जो अपने पास जो ये एनहार्मोनिक पोटेंशियल होता है, जो एनहार्मोनिक पोटेंशियल होता है, किसकी बात कर रहे हैं हम, एनहार्मोनिक पोटेंशियल की बात कर रहे हैं इसकी, इसी के बेस पे, इसी के बेस पे हमें Kinetic Isotope Effect के एच अपॉन के डी की वैल्यू हमें पता करते हैं कि मतलब जो आइसोटोप इफेक्ट होता है वो किसके बेस पे करते हैं, एनहार्मोनिक पोटेंशियल के अंदर, क्योंकि उसके अंदर ही हमने देखा था कि बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी होती है, बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी होती है वो किसके, किसके अंदर डील की जाती है, एनहार्मोनिक पोटेंशियल एनर्जी डायग्राम के अंदर ही हम बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी को डील करते हैं। ठीक है, इसलिए जो भी अपने पास
जो Kinetic Isotope Effect है उसके अंदर पहली बात तो मैं बता दूं, पोटेंशियल एनर्जी के अकॉर्डिंग नहीं बताते हम, वाइब्रेशनल एनर्जी के अकॉर्डिंग डील करते हैं कि वाइब्रेशनल एनर्जी यदि चेंज हो रही है तो उसके अकॉर्डिंग हम बताते हैं कि भाई इसके अंदर आइसोटोप इफेक्ट है या नहीं है, ठीक है। अब देखते हैं हम कि मतलब कि जो अपने पास पहले बाय डेफिनेशन देख सकते हैं, बाय डेफिनेशन देखा जाए मतलब कि अपने पास बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी होती क्या है क्या नहीं होती। तो देखो अपने पास कोई भी बॉन्ड है, सपोज करो मेरे पास ये कोई ए है, यहाँ पे कोई ए मॉलिक्यूल है और यहाँ पे कोई मेरे पास बी मॉलिक्यूल है, ठीक है। ये क्या करेंगे, ये एक दूसरे से वाइब्रेट करेंगे और स्ट्रेच करते रहेंगे, एक दूसरे से क्या रहेंगे, स्ट्रेच करते रहेंगे, ठीक है। एक दूसरे से क्या करते रहेंगे, यहाँ पे एक, यहाँ पे इनके जो बॉन्ड है उसमें क्या होती है, स्ट्रेचिंग होती है, बेंडिंग भी होती है, ठीक है। तो ये है कि इन दोनों, मान लो कि यहाँ पे मैंने कार्बन लिया और यहाँ पे मैंने हाइड्रोजन ले लिया, हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम की बात कर रहा हूँ मैं, तो इस बॉन्ड को ब्रेक करने में, इस बॉन्ड को ब्रेक करने में मेरे को कितनी एनर्जी की जरूरत पड़ रही है और कितनी एनर्जी की जरूरत नहीं पड़ रही है, मतलब इनके अंदर जो वाइब्रेशन है वो चेंज किस हिसाब से हो रहा है, मतलब मेरे पास उसी के अकॉर्डिंग हम आइसोटोप इफेक्ट को डील करते हैं, ठीक है। ये बात हम यहाँ पे देख सकते हैं। अब देखो यहाँ पे एक चीज और देखने की है कि मतलब जो एनर्जी है, एनर्जी है तो यदि एनर्जी का फॉर्मूला देखें तो अपने पास क्या होता है, N plus one by two अपने पास एच न्यू होता है। तो देखो पहले हम थोड़ा सा बेसिक देख लेते हैं कि मतलब हमने कैसे मतलब पता पता लगाया कि मतलब के एच अपॉन के डी की वैल्यू किसके केस में कितनी होगी, कि मतलब प्राइमरी के केस में मेरे पास इतनी वैल्यूज होनी चाहिए तभी मैं उसको प्राइमरी असाइन करूंगा, और मेरे पास सेकेंडरी की वैल्यू इतनी होनी चाहिए तब मैं उसको सेकेंडरी बोलूंगा। तो मेरे पास जनरल देखा जाए तो अपने पास ई की वैल्यू क्या होती है, मतलब जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, N plus one by two H nu होता है, ठीक है। ये और हम देख सकते हैं म्यू की वैल्यू क्या होती है अपने पास यहाँ पे के अपॉन एम, जो मतलब one upon two pi root में अपन के एम और एम होता है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं, यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जो अपने पास जो ये एम है, जो एम है, जो मास है, ये क्या है अपने पास यहाँ पे मास है, ठीक है। मास किसका इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है यहाँ पे म्यू के अकॉर्डिंग। और हमें पता है कि जो अपने पास जो एनर्जी है, जो एनर्जी है वो डायरेक्ट, डायरेक्ट है मतलब किसके, एच न्यू के। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जिसका मास ज़्यादा है अपने पास, जिसका मास अपने पास ज़्यादा है, मतलब यहाँ पे देख सकते हैं जो एनर्जी डायग्राम, यदि एनर्जी डायग्राम की बात करूँ मैं तो जिसका मास ज़्यादा है उसकी बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी मेरे पास क्या है, कम है यहाँ पे। तो बोल सकते हैं कि heavier isotope always has a lower energy. E, E naught की वैल्यू की बात करें, ई नोड की वैल्यू की बात करें यहाँ पे, तो हम देख सकते हैं कि जो E naught of in the case of D is less than in the case in the comparison to E naught H, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज़ देख सकते हैं कि मतलब एनर्जी के स्टेट में कहाँ लाई करेगा कहाँ लाई नहीं करेगा। हम, हम बात करेंगे जब क्वेश्चंस की बात करेंगे तो आपको आराम से समझ में आ जाएगा कि मतलब होता क्या है क्या नहीं होता, ठीक है।
यदि हम इसकी डेरिवेशन देखें, मतलब डेरिवेशन देखें कि मतलब क्या, मतलब Kinetic Isotope Effect को मतलब डिफाइन कैसे करते हैं, कैसे नहीं करते हैं, ठीक है। तो उससे पहले एक चीज़ और देख सकते हैं, मतलब कि प्राइमरी में हमें क्या-क्या देखना है, क्या-क्या नहीं देखना, और सेकेंडरी में हमें क्या देखना है, क्या नहीं देखना। तो हमने बोला था कि हम जो इस चैप्टर में है वो क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, हम इस चैप्टर में ये ये चीज़ें पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं हम प्राइमरी आइसोटोप इफेक्ट से, ठीक है। यदि प्राइमरी आइसोटोप इफेक्ट की बात करूँ मैं तो उसके अंदर हम बोल सकते हैं कि मतलब जब भी मान लो कि जो आरडीएस है अपना, जो आरडीएस है रेट डिटरमाइन स्टेप है, उसके अंदर अपना क्या होना चाहिए, बॉन्ड ब्रेक होना चाहिए। कौन सा बॉन्ड ब्रेक होना चाहिए, मतलब जो एच और डी को हम जो आइसोटोप इफेक्ट की बात कर रहे हैं, मतलब जो आइसोटोप से सब्सटीट्यूट किया है हमने किसी भी, मतलब मान लो कि हाइड्रोजन को मैं ड्यूटेरियम से सब्सटीट्यूट कर रहा हूँ, ठीक है, तो मतलब जो बॉन्ड ब्रेक होगा, मतलब जिसकी बात कर रहा हूँ, मतलब हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम की बात कर रहा हूँ, वो किसमें, आरडीएस में मेरे पास क्या होना चाहिए, ब्रेक होना चाहिए। मतलब बोल सकता हूँ कि यदि एच और डी की बात करूँ मेरे पास, तो एच और डी मतलब आरडीएस में क्या होने चाहिए, यहाँ पे ये ब्रेक होने चाहिए। ऐसे यदि मैं फोर्टीन मतलब ट्वेल्व कार्बन और फोर्टीन कार्बन की बात करूँ तो वो भी मेरे पास किसमें, आरडीएस में मतलब चेंज होने चाहिए, ठीक है। तब उसको मैं बोलूँगा प्राइमरी आइसोटोप इफेक्ट, ठीक। तो फॉर एग्जांपल यदि मैं इस एग्जांपल की बात करूँ मैं, तो इस एग्जांपल में मैं देख सकता हूँ कि मेरे पास यहाँ पे क्या है, मेरे पास यहाँ पे देख सकते हैं टोलुइन दे रखा है और यहाँ पे बी आर रेडिकल दे रखा है, ठीक है। तो पहली केस में मेरे पास क्या होगा, यहाँ पे पहले केस में मेरे पास कुछ ऐसा फॉर्म होगा, यहाँ पे देख सकता हूँ मेरे पास यहाँ पे यदि मैं इसको ड्रॉ करूँ तो मेरे पास यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ रेडिकल फॉर्म हो जाएगा और यहाँ पे एच बी आर निकल जाएगा, ठीक है। यदि मैं इसको सी एच टू एच लिख दूँ, यहाँ पे सी एच टू एच लिख दूँ और एच और डी लिख दूँ मान लो मेरे पास, तो जो ये रेडिकल फॉर्म हो रहा है मेरे पास, जो ये रेडिकल फॉर्म हो रहा है वो यहाँ पे देख सकते हैं कि पहले केस में यहाँ पे बी आर क्या करेगा, यहाँ पे हाइड्रोजन या ड्यूटेरियम को ऑब्स्ट्रेट करेगा। तो जो पहले ये मान लो ये आर डी एस है मेरी, यहाँ पे ये क्या है मेरे पास आर डी एस है, तो यहाँ पे देखो यहाँ पे हाइड्रोजन ब्रेक हो रहा है और ड्यूटेरियम भी ब्रेक होगा, ठीक है। दोनों यहाँ पे क्या होगा, मतलब जो सेकंड केस होगा सेम सेकंड केस में भी ऐसे होगा, यहाँ पे रेडिकल फॉर्म होगा और यहाँ पे डी बी आर बनेगा, ठीक है, डी बी आर बनेगा, ठीक। तो अब मेरे पास देखो यहाँ पे जो हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम को मेरे पास ब्रेक करने में सेम एनर्जी लगी है या ज़्यादा एनर्जी लगी है, ठीक है। इसकी बात करते हैं हम किसमें, प्राइमरी आइसोटोप इफेक्ट में, ठीक। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे कौन सा है, प्राइमरी आइसोटोप इफेक्ट है, प्राइमरी Kinetic Isotope Effect है, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे जो हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम है वो आरडीएस में क्या हो रहे हैं, ब्रेक हो रहे हैं, आरडीएस में ब्रेक हो रहे हैं। मैं आपको इसका डायरेक्ट मेथड भी बताऊँगा, ठीक है, कि मतलब हमें कैसे डिफाइन करना है कि यहाँ पे प्राइमरी है या सेकेंडरी है। लेकिन पहले हम जनरल समझ लेते हैं कि मतलब मेरे पास प्राइमरी आइसोटोप इफेक्ट में क्या होता है और सेकेंडरी में क्या होता है, ठीक। यदि यहाँ पे इसको एनर्जी को देखा जाए, मतलब यहाँ पे एनर्जी डायग्राम को देखा जाए तो हम बोल सकते हैं कि जो अपने पास ई, मतलब ई नोड अपने पास डी है, मतलब ड्यूटेरियम के केस में मतलब जो बॉन्ड ब्रेक होगा, जो ब्रेकिंग बॉन्ड होगा, मतलब बोल सकते हैं वो क्या होगा अपने पास, यहाँ पे हार्ड होगा। मतलब in the case of C H अपने पास क्या रहेगा, इजी रहेगा as compare to C D, मतलब किसी भी बॉन्ड। उसका रीजन ये है कि अपने पास सी डी बॉन्ड स्ट्रॉन्ग होता है as compare to C H bond, ठीक है। इसलिए यहाँ पे R D S K H upon K D की वैल्यू देखे जाए, के एच अपॉन के डी की वैल्यू देखे जाए तो अपने क्या किसके कंपेरेबल रहेगी, मतलब यहाँ पे प्राइमरी के केस के कंपेरेबल रहेगी, प्राइमरी के केस के कंपेरेबल रहेगी, ठीक है। ये बात हम यहाँ से देख सकते हैं। अब यदि किसी को यदि मान लो कि हमें कैसे डिफाइन किया है कि मतलब यहाँ पे प्राइमरी होगा या सेकेंडरी होगा और उसकी वैल्यूज कितनी होगी यहाँ पे, तो देखो ये डेरिवेशन है इस चीज़ के लिए, यहाँ पे ये डेरिवेशन है, ये आप फॉलो कर सकते हो, मतलब कि कैसे अपने पास यहाँ पे के एच अपॉन के डी की वैल्यू कितनी आएगी कितनी नहीं आएगी, तो वो आप इससे निकाल सकते हो, ठीक है। अब देखो यहाँ पे जो ये के एच अपॉन के डी यहाँ पे है, इसकी वैल्यूज देखी गई यहाँ पे जब टेम्परेचर और मतलब म्यू एच को यहाँ पे पुट किया गया तो वो कितनी आई अप्रोक्सीमेटली मेरे पास एट आई, कितनी आई अप्रोक्सीमेटली मेरे पास एट आई, ठीक है, के एच अपॉन के डी की वैल्यू। मतलब मेरी पहली स्टेप में, मतलब मैं बोल सकता हूँ कि जब मेरे पास कोई बॉन्ड ब्रेक नहीं हुआ तो यहाँ पे तीन केस होते हैं, तीन केस होते हैं, कौन कौन से केस होते हैं, एक तो प्राइमरी पहला केस है मेरे पास कि सिमेट्रिकल ट्रांजिशन स्टेट फॉर्म हो, सिमेट्रिकल ट्रांजिशन स्टेट फॉर्म हो मेरे पास, तो देखो मेरे पास मान लो कि यहाँ पे मेरे पास कार्बन है, यहाँ पे मेरे पास हाइड्रोजन है और यहाँ पे मेरे पास क्या है बेस है, ठीक है, मेरे पास यहाँ पे बेस है। यहाँ पे मैं क्या करता हूँ इनको यहाँ पे डोटेड से दिखा देता हूँ, यहाँ पे डोटेड से दिखा देता हूँ, ये मेरे पास सिमेट्रिकल है, मतलब मेरे पास जो बेस और जो कार्बन है उन दोनों का जो हाइड्रोजन को ब्रेक करने के लिए फोर्स है वो मतलब सेम है, ठीक है, मतलब बोल सकता हूँ मेरे पास ये सिमेट्रिकल है। तो मेरे पास सिमेट्रिकल है तो के एच अपॉन के डी की वैल्यू कितनी आएगी मेरे पास, यहाँ पे एट ऑब्जर्व की गई और वो किससे की गई, इस फॉर्मूले से ऑब्जर्व की गई, ठीक है। और यहाँ पे टेम्परेचर को कितना रखा गया था, ट्वेंटी फाइव डिग्री सेंटीग्रेड रखा गया था। ऐसे ही यदि मैं बात करूँ कि in the early stage, early stage में देख सकता हूँ कि मेरे पास जो सी एच बॉन्ड होगा वो स्ट्रॉन्गर होगा कि एज कंपेयर टू किसके, एज कंपेयर टू किसके, इस वाले बॉन्ड के, मतलब यहाँ पे इन दोनों के बॉन्ड ब्रेक, इन दोनों के बॉन्ड फॉर्म हो रहा होगा, उससे ज़्यादा मेरे पास क्या होगा, यहाँ पे इन दोनों के बीच में फॉर्मेशन ज़्यादा रहेगी। तो इसके मतलब इसके केस में मेरे पास के एच अपॉन के डी क्या होगा, के एच अपॉन के डी क्या होगा, एट रहेगा, मतलब बोल सकता हूँ कि लेस देन एट रहेगा। ऐसे ही यदि मैं थर्ड की बात करूँ तो थर्ड में मेरे पास क्या होगा, ये बॉन्ड ज़्यादा ब्रेक हो चुका होगा मेरे पास और इन दोनों के बीच में मेरे पास क्या होगा, बॉन्ड फॉर्म होगा होगा। तो इसमें बोल सकता हूँ के एच अपॉन के डी की वैल्यू मेरे पास फिर से कितनी रह जाएगी, मेरे पास क्या रह जाएगी, लेस देन एट रह जाएगी, ठीक है। तो मैं बोल सकता हूँ कि यदि मेरे पास एग्जाम में कोई मेरे को क्वेश्चन पूछा जाए कि मेरे पास के एच अपॉन के डी की वैल्यू मेरे पास कहाँ पे कितनी थी रहेगी, तो मैं बोल सकता हूँ कि मेरे पास यदि अर्ली स्टेज में देखा जाए तो के एच अपॉन के डी की वैल्यू मेरे पास कितनी रहेगी, लेस देन एट रहेगी। लेट स्टेज में देखा जाए तो भी मेरे पास के एच अपॉन के डी की वैल्यू कितनी रहेगी, लेस देन एट रहेगी। लेकिन the symmetrical transition state में देखा जाए मतलब यहाँ पे, तब मेरे पास कितनी रहेगी, एट रहेगी, ठीक है। ये कौन से टेम्परेचर पे रहेगी, ये ट्वेंटी फाइव डिग्री सेंटीग्रेड पे रहेगी, ठीक। तो ये बात हम यहाँ से देख सकते हैं। यदि ऐसे ही मैं आगे मूव करूँ कोई एग्जाम्पल की तरफ और एग्जाम्पल को देखूँ कि मेरे पास यहाँ पे कौन सा मतलब मतलब इफेक्ट देखूँ, मतलब मेरे पास जो सब्सटीट्यूट ग्रुप लगा रखा है मेरे आर और यहाँ पे आर प्राइम बोल दूँ मैं यहाँ पे, ठीक है, आर और आर प्राइम बोल दूँ या आर ही रहने दूँ तो ठीक है। अब मेरे पास इनका इफेक्ट क्या होगा, मतलब मैं यदि आर को हाइड्रोजन से रिप्लेस कर दूँ, मैं आर को क्या हाइड्रोजन से रिप्लेस कर दूँ या मेरे पास यहाँ पे सी एच थ्री से रिप्लेस कर दूँ, तो मेरे पास यहाँ पे कौन सा मतलब, मतलब क्या बोल सकता हूँ कि मतलब कौन सा इफेक्ट होगा और कितना मतलब चेंज आएगा वो देख सकते हैं। लेकिन उसके पहले यदि मैं एक और चीज़ यहाँ पे यदि देखा जाए तो मैं यदि आपको ट्रांजिशन स्टेट देखनी हो, मतलब कि मेरे पास बॉन्ड ब्रेक और बॉन्ड में मतलब जो बॉन्ड फॉर्मिंग होती है उसके अंदर मतलब जो काइनेटिक है वो कैसे डिफाइन कर रहा हूँ कैसे नहीं कर रहा। तो देखो यदि पोटेंशियल एनर्जी की बात करें मेरे पास यहाँ पे, तो मेरे पास कुछ ऐसा मतलब डायग्राम होता है यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे बोल रहे थे कि अपने पास जो ये, ये क्या था मेरे पास यहाँ पे ई नोड अपने पास क्या है ड्यूटेरियम की थी, ठीक है, और ऐसे ही मतलब मेरे पास क्या थी ई नोड अपने पास हाइड्रोजन की थी, ठीक है, ऐसे हाइड्रोजन की थी। अब देखो ट्रांजिशन स्टेट होगी, अब ट्रांजिशन स्टेट होगी उसके अंदर मेरे पास क्या होगा कि जो ये मान लो ये मेरे पास ट्रांजिशन स्टेट का वो है, तो यहाँ पे देखा जाए तो मेरे पास के एच अपॉन और के डी की वैल्यू देखा जाए तो यहाँ पे इसमें क्या हो जाएगा, जब मैं यहाँ पे जो आर ग्रुप है, जो मेरे पास आर ग्रुप है, जी ऐसे ही इनको इंक्रीज करता रहूँगा रहूँगा तो जो ट्रांजिशन स्टेट है, ये ट्रांजिशन स्टेट है उनके बीच में जो ये वाला पहले देखो यहाँ पे स्टार्टिंग में देखा जाए, यहाँ से देखा जाए तो यहाँ पे मेरे पास जो गैप है, जो मेरे पास गैप है वो क्या है, ज़्यादा है, ठीक है। जबकि यहाँ जो ट्रांजिशन स्टेट है, ट्रांजिशन स्टेट में मेरे पास ई जीरो मतलब यहाँ पे क्या बोल सकता हूँ ई नोट डी और यहाँ पे ई नोट एच की बात करूँ मेरे पास, यहाँ पे ई नोट डी और एच की बात करूँ तो इनके बीच में जो ये वाला गैप है, जो ये वाला गैप है वो क्या है, लेस है एज कंपेयर टू किसके, इस गैप के कंपैरिजन में कम है, ठीक है। इसका मतलब मैं बोल सकता हूँ कि मैं यदि सब्सटीट्यूट ग्रुप लगाऊंगा, मतलब सब्सटीट्यूशन बढ़ाऊंगा मैं यदि कोई कार्बन पे जिस पे मेरे को आइसोटोप इफेक्ट देखना है वहाँ पे यदि मैं उस पर सब्सटीट्यूशन ग्रुप लगा दूं तो वहाँ पे देख सकते हैं कि के एच अपॉन के डी की वैल्यू अपने पास डिक्रीज होती जाएगी। इसी एग्जाम्पल को हम यदि इनकी वैल्यूज से समझें, मतलब कि मेरे पास यहाँ पे इसकी जो के एच अपॉन के डी की वैल्यू यदि मेरे पास हाइड्रोजन रहेगा तो कितनी रहेगी और ड्यूटेरियम रहेगा तो कितनी रहेगी, तो ये हाइड्रोजन हम किससे रिप्लेस कर देंगे, हम ड्यूटेरियम से भी रिप्लेस कर देंगे, ठीक है। अब मेरे पास पहले केस में जो आर डी एस होगा उसमें मेरे पास क्या बनेगा, यहाँ पे, यहाँ पे मेरे पास क्या बनेगा, यहाँ पे आर रहेगा, यहाँ पे भी मेरे पास आर रहेगा और यहाँ पे मेरे पास क्या रहेगा, रेडिकल फॉर्म हो जाएगा और प्लस एच बी आर, ठीक है, एच और बोल सकता हूँ डी, यहाँ पे बी आर फॉर्म हो जाएगा, एच बी आर या डी बी आर, ठीक है, ये वाला फॉर्म हो गया मेरे पास। अब यदि मैं आर इक्वल टू मेरे पास जो आर इक्वल टू मैं एक क्या रखूँ, यहाँ पे मैं बोल सकता हूँ मैं इसको आर वन और are to दे दूँ एक बार के लिए, तो आर वन इक्वल टू मैंने एच रखा, ठीक है, यहाँ पे आर वन मैं एक क्या करता हूँ टेबल बना लेता हूँ, ठीक है, इसके लिए तो मैंने क्या किया आर वन लिखा यहाँ पे और are to लिखा और यहाँ पे के एच अपॉन के डी की वैल्यूज में लिख रहा हूँ, ठीक है। तो मेरे पास आर वन को देखा जाए यदि मैं बोलूँ कि आर वन भी मेरे पास हाइड्रोजन है और are to भी मेरे पास हाइड्रोजन है, ठीक है, तो इसके केस में मैं बोल सकता हूँ कि जो के एच अपॉन के डी की वैल्यू होगी वो मेरे पास कितनी आई है, 4.9। अब मैं क्या करता हूँ इस पर मतलब सब्सटीट्यूशन ग्रुप, जैसे आर वन की जगह मैं सी एच थ्री कर दूँ, are to को मैं हाइड्रोजन ही रहने दूँ, तो मैं बोल, मैंने क्या बोला कि यहाँ पे जैसे जैसे सब्सटीट्यूशन बढ़ाऊंगा वैसे वैसे मेरे पास यहाँ पे क्या होगा, एनर्जी गैप कम रहेगा। मतलब यहाँ पे दोनों के बीच में जो ड्यूटेरियम और जो यहाँ पे मतलब जो अपने पास हाइड्रोजन है उनके मतलब वो जो बॉन्ड स्ट्रेंथ है उनमें मतलब अपने पास क्या रहेगा, यहाँ पे क्या रहेगा, यहाँ पे गैप कम रहेगा। तो मतलब बोल सकता हूँ कि मैं अब मेरे पास क्या होगा, यहाँ पे के एच अपॉन के डी की वैल्यू कितनी आएगी, मतलब नियर अपने पास 2.7 ऑब्जर्व की गई यहाँ पे। ऐसे ही मैंने यदि सी एच थ्री और सी एच थ्री रख दिया, अपने पास जो आर वन और are to है, तो इसके कंपेरिजन इसके केस में मेरे पास कितनी होगी वैल्यू, 1.8 हो गई। तो इसका मतलब मैं बोल सकता हूँ कि मेरे पास यदि सब्सटीट्यूशन बढ़ेगा, सब्सटीट्यूशन बढ़ जाएगा, मतलब ग्रुप की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है, सब्सटीट्यूशन ग्रुप की बात कर रहा हूँ मैं यहाँ पे, यदि ये इंक्रीज हुआ मेरे पास तो के एच अपॉन के डी की वैल्यू मेरे पास क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी। डिक्रीज तब तक ही होगी जो मान लो कि मेरे पास प्राइमरी, प्राइमरी की वैल्यू देखूं मैं, प्राइमरी की वैल्यू देखूं तो मेरे पास बोला जाता है कि 1.6, 1.5 और 1.6 से लेके मेरे पास कितनी रहेगी, 8 तक, 1.5 से लेके 1.6, 1.5 टू 6 से लेके मेरे पास 8 तक क्या रहती है यहाँ पे, यहाँ पे 8 तक कितनी रहती है primary 1 degree kinetic isotope effect की वैल्यूज रहती है, ठीक है। ऐसे ही सेकेंडरी की भी देखेंगे कि मतलब सेकेंडरी कितनी रहती है कितनी रहती नहीं रहती, तो ये बात हम यहाँ पे कर सकते हैं, ठीक है। अब ऐसे ही यदि आगे मूव करें हम, आगे ये नेक्स्ट क्वेश्चन है और नेक्स्ट क्वेश्चन में अभी हमने क्या डिसाइड किया कि Kinetic Isotope Effect है वो भी प्राइमरी है, उसके अंदर मेरे पास कितनी मतलब जो के एच अपॉन के डी की वैल्यू कितनी आ रही है यहाँ पे, के एच अपॉन के डी की वैल्यू मेरे पास बोला जा रहा है कि 1.5 टू 6 से लेके यहाँ पे मेरे पास कितनी जा रही है, यहाँ पे 8 तक जा रही है, ठीक है, मतलब कितनी जा रही है, 8 तक जा रही है। लेकिन कई कई केस ऐसे हैं मेरे पास जिनमें के एच अपॉन के डी की वैल्यू, के एच अपॉन के डी की वैल्यू मेरे पास क्या कितनी रहती है, मतलब बोल सकता हूँ 13,000 रहे, 13,000 रहे और 75,000 रहे, ठीक है, मतलब 75,000 रहे, ठीक है, इतनी मतलब इतनी थी वैल्यूज आए तो वो तो अपने पास ये किसका केस हो सकता है, ये किस चीज़ का केस हो सकता है, तो वो देखो यहाँ पे ये भी बात की जाती है प्राइमरी में होती है, ये वैल्यूज भी प्राइमरी में होती है। अब उनको डिफाइन कैसे करते हैं कि मतलब क्या हुआ होगा कि वहाँ पे इतनी के एच अपॉन के डी की वैल्यू अपने पास इतनी आई होगी। तो यदि मेरे पास जो नेक्स्ट एग्जाम्पल ले रखा है मेरे पास यहाँ पे, तो मेरे पास देखो स्टार्टिंग में मेरे पास यहाँ पे रेडिकल है, यहाँ पे रेडिकल है और मेरे पास जो प्रोडक्ट है उसमें यहाँ पे रेडिकल है, यहाँ पे रेडिकल है, ठीक है। अब इसके के एच अपॉन के डी की बात करूँ मैं तो इसके के एच अपॉन के डी की वैल्यूज कितनी ऑब्जर्व की गई मेरे पास यहाँ पे 13,000 ऑब्जर्व की गई, कितने टेम्परेचर पे, 77 केल्विन टेम्परेचर पे यहाँ पे ये वैल्यूज मेरे पास ऑब्जर्व की गई। तो इसके अंदर देखा गया कि इसके अंदर क्या हुआ, अपने पास टनलिंग हुआ।
टनलिंग की बात हो गई यहाँ पे, टनलिंग हुआ मतलब कि मेरे पास जो, और टनलिंग किसके केस में देखा जाता है, किसके केस में देखा जाता है कि मेरे पास यदि हाइड्रोजन ट्रांसफर हो, क्या हो, हाइड्रोजन ट्रांसफर हो, ठीक है, हाइड्रोजन ट्रांसफर हो, तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ से जो ये वाला हाइड्रोजन था वो यहाँ से ट्रांसफर होके कहाँ पे आ गया, यहाँ पे ट्रांसफर हो गया। तो यदि मेरे पास हाइड्रोजन ट्रांसफर हो रहा है तो वहाँ पे क्या होगा, मेरे पास टनलिंग होगी। क्या होगी मेरे पास, टनलिंग होगी। और टनलिंग का इफेक्ट कैसे देखते हैं, मतलब यदि मैं एनर्जी डायग्राम बनाऊं, यहाँ पे एनर्जी डायग्राम बनाऊं तो यहाँ पे मेरे पास क्या रहेगा, ये एनर्जी रहेगी यहाँ पे, और यहाँ पे मेरे पास क्या रहता है, रिएक्शन कोऑर्डिनेट रहता है, रिएक्शन कोऑर्डिनेट रहता है, ठीक है, मेरे पास यहाँ पे रिएक्शन कोऑर्डिनेट होगा। तो यदि नॉर्मल की बात करूँ तो नॉर्मल में मेरे पास क्या होगा, यहाँ पे ये कुछ ऐसा डायग्राम आता है, यहाँ पे क्या आता है, ये नॉर्मल पाथ होता है, ठीक है, नॉर्मल पाथ रहता है। लेकिन जो मेरे पास यदि टनलिंग की बात करूँ मैं, टनलिंग में मेरे पास क्या होता है कि ये बैंड विड्थ जो भी अपने पास विड्थ होती है वो क्या होती है, डिक्रीज होके यहाँ पे ये पहले तो इतनी रहती है, ठीक है, यहाँ पे स्ट्रेचिंग इतनी रहती है, लेकिन यहाँ पे जो ये होता है मतलब जो विड्थ होती है इसके बीच में वो मेरे पास यहाँ पे क्या हो जाती है, कम हो जाती है, और यहाँ पे ये टनलिंग के केस में होता है, ठीक है। इसकी वजह से यहाँ पे, इसकी वजह से यहाँ पे देखा गया कि मतलब यदि मेरे पास हाइड्रोजन ट्रांसफर हो रहा है तो वहाँ पे टनलिंग को देखा जाएगा, टनलिंग को देखा जाएगा। एक ऐसा ही नेक्स्ट क्वेश्चन है वो मैं अभी आपको बताऊंगा कि मतलब टनलिंग उसके अंदर जब हम क्वेश्चन सोल्व करेंगे, पहले हम क्या कर रहे हैं, जनरल बात करेंगे कि कहाँ पे प्राइमरी होगा, कहाँ सेकेंडरी होगा और कैसे डिफाइन करेंगे, कितनी वैल्यू रहेगी, पहले ये डिसाइड करेंगे, उसके बाद में हम दस पंद्रह क्वेश्चन सोल्व करेंगे, ठीक है। तो हम आगे मूव करते हैं। तो यहाँ पे क्या है अपने पास, के एच अपॉन के डी की वैल्यू क्या है, थर्टीन है, थर्टीन थाउजेंड है यहाँ पे, और यहाँ पे क्या है, टनलिंग इफेक्ट है, क्या है अपने पास, टनलिंग इफेक्ट है, ठीक है। तो इसकी वजह से इसकी वैल्यू अपने पास ज़्यादा आ गई, ठीक। अब ऐसे ही सेकेंडरी काइनेटिक आइसोटोप इफेक्ट की बात करें तो सेकेंडरी काइनेटिक आइसोटोप को डिफाइन कैसे करते हैं वो देख लेते हैं हम यहाँ पे कि यदि अपने पास जो मतलब जो आरडीएस है, आरडीएस स्टेप में अपने पास यहाँ पे बॉन्ड ब्रेक ना हो, जो जिसकी बात करें, जिस सब्सटीट्यूट की मतलब जो आइसोटोप है उसमें बॉन्ड ब्रेक ना हो, बॉन्ड क्या हो, ब्रेक ना हो, या तो वो आगे वाली स्टेप में हो या फिर हो ही नहीं। तो सेकेंडरी काइनेटिक आइसोटोप का पहला तो ये हो गया कि अपने पास क्या होना चाहिए, जो आरडीएस स्टेप है उसके अंदर हाइड्रोजन या ड्यूटेरियम अपने पास यहाँ पे ब्रेक नहीं होना चाहिए। दूसरा क्या हुआ, पहले तो पहला ये कंडीशन लागू यहाँ पे लागू होनी चाहिए, और सेकंड बोल सकते हैं कि अपने पास यहाँ पे क्या हो, हाइब्रिडाइजेशन चेंज हो, क्या हो अपने पास, हाइब्रिडाइजेशन चेंज हो, ठीक है। यदि मेरे पास S P change, hybridization change हो, यदि मेरे पास एस पी टू से एस पी थ्री गया, एस पी टू से एस पी थ्री गया, या मेरे पास एस पी थ्री से एस पी टू गया, तो वहाँ पे हम बोल सकते हैं कौन सा इफेक्ट हो गया यहाँ पे अपने पास, यहाँ पे सेकेंडरी, यहाँ पे क्या होगा अपने पास, सेकेंडरी काइनेटिक आइसोटोप इफेक्ट होगा, सेकेंडरी काइनेटिक आइसोटोप इफेक्ट होगा, ठीक है। अब उसमें देखो एक चीज यहाँ पे हाइब्रिडाइजेशन की मैं बोल रहा हूँ कि हाइब्रिडाइजेशन चेंज होना चाहिए, ठीक है, तभी अपने पास सेकेंडरी काइनेटिक आइसोटोप इफेक्ट होगा। ये हमेशा जरूरी नहीं है, ये तभी पॉसिबल है कि सपोज करो अभी मैं आपको बोला, मैंने यहाँ पे प्राइमरी की जब मैंने बात की तो प्राइमरी में बोला मैंने मेरे पास क्या होना चाहिए, जो पहली जो आरडीएस होता है उसके मतलब मेरे पास क्या होना चाहिए, हाइड्रोजन या ड्यूटेरियम ब्रेक होना चाहिए।
सेकेंडरी की बात बोल रहा हूँ कि मेरे पास जो आरडीएस है उसमें मेरे पास क्या होना चाहिए, हाइड्रोजन एंड ड्यूटेरियम यहाँ पे अपने पास ब्रेक नहीं होना चाहिए, यहाँ पे होना चाहिए, ठीक है। ये बात हमने बात की है। जब हम क्वेश्चन सोल्व करेंगे ना तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगी कि हम बोलना क्या चाह रहे हैं इस स्टेटमेंट से, ठीक। तो हमने ये बोला है कि अपने पास एच और डी यहाँ पे सेकेंडरी Kinetic Isotope में आरडीएस में यहाँ पे चेंज नहीं होने चाहिए, ठीक है। यदि अपने पास के एच अपॉन के डी की वैल्यू देखे जाए, के एच अपॉन के डी की वैल्यू देखे जाए सेकेंडरी Kinetic Isotope Effect में, तो इसकी जो ये 540 वैल्यू पे 540 वैल्यू पे टेम्परेचर अपने पास 25 डिग्री सेंटीग्रेड देखा गया, ठीक है। तो के एच अपॉन के डी की वैल्यू अपने पास ऑब्जर्व की गई 0.7 से लेके अपने पास यहाँ पे 1.4 तक, यहाँ पे 1.4 तक अपने पास यहाँ पे ऑब्जर्व की गई, ठीक। अब देखो यहाँ पे जो 0.7 जो यदि 1 से कम हो गया तो यदि यहाँ पे 1 को यहाँ पे क्या रखा है सेंटर रखा, तो 1 को क्या है यदि 1 से नीचे है तो उसको इन्वर्स दिया गया, यहाँ पे क्या दिया गया इन्वर्स दिया गया, और यहाँ पे 1 से ज़्यादा है 1.4 तक है उसको क्या किया हमने नॉर्मल, यहाँ से नॉर्मल से डिफाइन किया गया। यदि मैं इस एग्जाम्पल की बात करूँ यहाँ पे तो देखो एग्जाम्पल में मेरे पास ये वाली स्टेप कौन सी हो गई यहाँ पे, ये आरडीएस हो गई, ठीक है। ये मेरे पास क्या हो गया कार्बोकेटाइन फॉर्मेशन क्या हो गया, स्लो स्टेप होता है ना अपने पास। यदि एस एन वन की बात करूँ मैं, एस एन वन की बात करूँ तो मेरे पास कार्बोकेटाइन फॉर्म रहता है, ठीक है। तो यहाँ पे हाइड्रोजन है, यहाँ पे ड्यूटेरियम है, हाइड्रोजन या ड्यूटेरियम कुछ भी हो सकता है यहाँ पे दोनों में से। यदि मैं बात करूँ एस एन वन की, तो एस एन वन में मेरे पास आर डी एस कौन सी होगी, पहली वाली स्टेप होगी। तो ये देखो यहाँ पे मेरे पास हाइब्रिडाइजेशन क्या है, एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन है, ठीक है। और यहाँ पे मेरे पास क्या है, एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन है, ठीक है, एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन है। इसका मतलब मैं बोल सकता हूँ कि मेरे पास जो आर डी एस है, जो आर डी एस स्टेप है उसमें मेरे पास क्या हो रहा है, हाइब्रिडाइजेशन चेंज हो रहा है। हाइब्रिडाइजेशन क्या हो रहा है मेरे पास, चेंज हो रहा है। इसका मतलब मैं बोल सकता हूँ कि मेरे पास यहाँ पे कौन सा इफेक्ट है, यहाँ पे मेरे पास है सेकेंडरी Kinetic Isotope Effect है, ठीक है। ये बात मैं यहाँ पे बोल सकता हूँ। ऐसे यदि मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करूँ तो नेक्स्ट क्वेश्चन से पहले मैं क्या करता हूँ कि कुछ मतलब डिफाइन कर देता हूँ कि नॉर्मल किसको बोलते हैं, इनवर्स किसको बोलते हैं, जो हमने पहले भी बोल दिया कि नॉर्मल में देखा जाए तो 1 से लेके 1.4 तक की वैल्यूज होनी चाहिए। इसका मतलब बोल सकता हूँ कि मेरे पास जो सी एच बॉन्ड ब्रेक हो रहा है, जो सी एच बॉन्ड ब्रेक हो रहा है वो कितना क्या होना चाहिए, मतलब मेरे पास फास्ट होता होना चाहिए as compare to C D bond, तभी मेरे पास यहाँ पे क्या रहेगा, secondary normal kinetic isotope effect रहेगा। लेकिन यदि मेरे पास यहाँ पे 0.7 से लेके यहाँ पे के एच अपॉन के डी की वैल्यू की बात कर रहा हूँ मैं, के एच अपॉन के डी की वैल्यू 0.7 से लेके 1 तक रही तो उसमें मेरे पास जो सी डी बॉन्ड है वो एज कंपेयर उसका इफेक्ट, उसका इफेक्ट मेरे पास सी एच से ज़्यादा होना चाहिए, तो उसको मैं बोलूँगा inverse kinetic, inverse secondary kinetic isotope effect. ये बात करें हम अल्फा की, अल्फा बीटा और गामा का मैं यदि तुम्हें रोल समझाऊं कि अल्फा किसको बोलते हैं, बीटा किसको बोलते हैं और गामा किसको बोलते हैं, ठीक है। तो देखो अल्फा की बात करूं मैं तो अल्फा मेरे पास कहाँ पे होगा कि मान लो कि मेरे पास ये जो यहाँ पे मेरे पास ये वाला है, यहाँ पे बी आर है, ठीक है, यहाँ पे बी आर है, यहाँ पे मेरे पास हाइड्रोजन है, यहाँ पे मेरे पास ड्यूटेरियम है, ठीक है। तो देखो जिस बॉन्ड से मतलब जहाँ पे मेरे पास हाइब्रिडाइजेशन चेंज हो रहा है या मतलब जहाँ से मेरे पास सब्सटीट्यूशन हो रहा है, मतलब कोई भी यहाँ पे रिएक्शन पे, या जिस कार्बन पे मेरे पास रिएक्शन हो रही है उसी कार्बन से मेरे पास हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम यहाँ पे अटैच्ड हो, यहाँ पे मेरे पास क्या हो, हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम मेरे पास अटैच्ड हो, तो उसको बोलता हूँ कि मेरे पास ये अल्फा होगा, ठीक है। ऐसे ही यदि मेरे पास, यदि मैं दूसरा एग्जांपल देखूँ, मान लो कि मेरे पास यहाँ पे ये है, कुछ ऐसा है, यहाँ पे मेरे पास यहाँ पे बी आर है और यहाँ पे मेरे पास हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम है, हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम है, तो मेरे पास ये तो अल्फा है, यहाँ पे ये बीटा है, ठीक है। तो मेरे पास मतलब जो सब मतलब जो यहाँ पे रिएक्शन होने वाली है वहाँ पे मतलब मेरे पास क्या है, जो ये वाला अल्फा है, ठीक है, जहाँ से सब्सटीट्यूशन ग्रुप लगा हुआ है अपने पास, यहाँ पे इस कार्बन पे हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम यहाँ लग के अपने पास जो सेकंड वाला है, जो बीटा कार्बन है, उस पर मेरे पास हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम लगा हो तो उसको हम बोलते हैं बीटा, ठीक है। ऐसे ही यदि मेरे पास गामा पोजीशन पे रहेगा तो हम उसको क्या बोलेंगे, हम गामा सब्सटीट्यूट मतलब गामा आइसोटोप इफेक्ट बोलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम बात करेंगे, पहले अल्फा की बात करेंगे, फिर उसके बाद में बीटा और गामा की को भी हम देख लेंगे। तो यहाँ पे देखा जाए जो हमने ये एग्जांपल ले रखा है उसके अंदर हमने दे रखा है कि मतलब जो अपने पास जो एल्डिहाइड है मतलब यहाँ पे और एस सी एन दे रखा है, एस सी एन क्या करेगा, एज ए न्यूक्लियोफाइल काम करेगा मेरे पास, एज ए न्यूक्लियोफाइल काम करेगा। तो यहाँ पे मेरे पास देखो फाइनल यदि प्रोडक्ट देखा जाए तो मेरे पास फाइनल प्रोडक्ट कुछ ऐसा फॉर्म हो जाएगा, यहाँ पे ओ एच हो जाएगा एट the end, यहाँ पे मेरे पास सी एन हो जाएगा और यहाँ पे ओ सी एस ओ यहाँ पे ये हो जाएगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे मेरे पास हाइड्रोजन, यहाँ पे जो हाइड्रोजन है और ड्यूटेरियम है, यहाँ पे मेरे पास क्या था, हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम है। अब देखा जाए तो मेरे पास इस रिएक्शन में मेरे पास हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम का रोल ही नहीं है। यदि किसी किसी के दिमाग में आ रहा होगा कि सर यहाँ पे यदि हाइड्रोजन रहा तो मतलब यहाँ पे मोर इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर रहेगा और यहाँ पे ड्यूटेरियम रहा तो थोड़ा सा लेस इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर रहेगा, मतलब लेस इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर रहेगा, क्योंकि यहाँ पे हाइड्रोजन की इलेक्ट्रॉन डेंसिटी अपने पास क्या होती है, कम रहती है एज कंपेयर टू अपने पास ड्यूटेरियम की। ड्यूटेरियम क्या इलेक्ट्रॉन डेंसिटी क्या रहती है, ज़्यादा रहती है, तो वहाँ पे पुश करके इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को कम कर रहा होगा, कम ज़्यादा कर रहा होगा। तो उसके हिसाब से हम यहाँ पे डिफाइन नहीं कर रहे हैं, यहाँ पे उसके हिसाब से हम डिफाइन नहीं करेंगे। बहुत सारे ऐसे केस होते हैं जहाँ पे हम ये डिफाइन नहीं कर सकते कि किसकी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी से मतलब मेरे पास क्या इफेक्ट हो रहा है। यहाँ पे हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम की देखी जाए तो कितनी ही अपने पास इलेक्ट्रॉन डेंसिटी डिफरेंस रहता है यहाँ पे, तो वो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे डिफाइन नहीं करे। तो यहाँ पे हम डिफाइन करें कि अपने पास जो ये वाला कार्बन है, जिस कार्बन पे मेरे पास रिएक्शन हो रही है उसका हाइब्रिडाइजेशन मेरे पास कितना है, उसका हाइब्रिडाइजेशन मेरे पास एस पी टू है। क्या मेरे पास एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन है, जबकि मेरे पास जो ये वाला सेंटर है उसमें मेरे पास क्या है, एस पी थ्री है, ठीक है, मेरे पास क्या है, एस पी थ्री है। तो यहाँ पे देखो एस पी टू से एस पी थ्री में चेंज हो रहा है। यदि मैं टू माइनस थ्री जो मतलब नॉर्मल मेथड होता है, जैसे मतलब याद करने का मतलब कि कैसे डिफाइन करते हैं मतलब इनवर्स और उसको, तो यदि मेरे पास एस पी टू से एस पी थ्री में जा रहा हो तो मेरे पास क्या आएगा, माइनस वन आएगा। तो इसका मतलब मैं बोल सकता हूँ यहाँ पे कौन सा इफेक्ट होगा, इनवर्स होगा, inverse secondary kinetic isotope effect.
यदि मेरा sp3 से sp2 में जाए तो वहाँ पे देखो थ्री माइनस टू कितना रहेगा, वहाँ वन रहेगा, ठीक है। मतलब यहाँ पे पॉजिटिव है तो यहाँ पे बोल सकता हूँ कि normal secondary kinetic isotope effect होगा, ठीक है। ये बात हम यहाँ से देख सकते हैं, ठीक। तो अब देखो, अब यदि नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करूं मैं, तो ये बात यहाँ पे हमने कर ली कि कितनी वैल्यूज आएगी कितनी वैल्यूज नहीं आएगी। तो इसकी जो के एच अपॉन के डी की वैल्यू ऑब्जर्व की गई, इसकी के एच अपॉन के डी की ऑब्जर्व की गई एट 25 डिग्री सेंटीग्रेड पे, ठीक है, सेल्सियस में। तो यहाँ पे कितनी की गई इसकी, मतलब 0.73 ऑब्जर्व की गई। और 0.73 हम किस में डील कर रहे थे यहाँ पे, इनवर्स में। किस में कर रहे थे हम, इनवर्स में। तो इसके मतलब ये बोल सकते हैं यहाँ पे inverse kinetic, inverse secondary kinetic isotope effect है, ठीक है। नॉर्मल की बात करें तो देखो नॉर्मल में मेरे पास यहाँ पे देखो ये कितना था मेरे पास sp3 था, और किस में चेंज हो रहा था, आरडीएस में sp2 में चेंज हो रहा था। मतलब बोल सकता हूँ कि three minus two equal to one, तो मतलब मेरे पास कौन सा आएगा, नॉर्मल आएगा। यहाँ पे क्या आएगा, नॉर्मल आएगा, ठीक है। ये बात हम यहाँ पे देख सकते हैं। आपको देखो हाइब्रिडाइजेशन, मतलब हाइब्रिडाइजेशन कब देखना है अपने पास, जो आरडीएस में मेरे पास हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम चेंज नहीं, हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम में मेरे पास बॉन्ड ब्रेक नहीं हो रहा हो। ऐसे यदि मैं इसकी बात करूँ यहाँ पे, इस एग्जाम्पल की बात करूँ यहाँ पे, और मैं आपसे पूछूँ कि मेरे पास यहाँ पे क्या होगा, मतलब कि जो आरडीएस, आरडीएस में देखा जाए, मतलब पहले मैं बोल दूँ कि यहाँ पे मेरे पास पोलर सॉल्वेंट है, और मैं बोल दूँ कि मेरे पास क्या है यहाँ पे, यदि सेकेंडरी की बात करूँ मैं यहाँ पे, मैं आरडीएस के आरडीएस बोला है मैंने भाई कि पहली स्टेप मेरे पास आरडीएस है, और मैं बोल रहा हूँ कि देखो सेकेंडरी की बात कर रहा हूँ तो मैं सेकेंडरी के अकॉर्डिंग ही कंडीशन ले रहा हूँ कि मेरे पास बोल दूँ मेरे पास पोलर सॉल्वेंट है, मेरे पास पोलर सॉल्वेंट है, और मेरे पास यहाँ पे पहले कार्बोकेटाइन फॉर्म हो रहा है। मेरे पास क्या है, मेरे पास यहाँ पे ये हाइड्रोजन है, यहाँ पे ड्यूटेरियम है, यहाँ पे सॉरी यहाँ पे हाइड्रोजन और ड्यूट, यहाँ पे हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम है, यहाँ पे तो है ही ना ये रहा, ये हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम है अपने पास, ठीक है। यहाँ पे तो सी एच थ्री है, यहाँ पे ये क्या है, सी एच थ्री है, ठीक है। और यहाँ पे मेरे पास क्या रह गया, ये सी एच थ्री है। अब मेरे पास पहले यहाँ पे कार्बोकेटाइन फॉर्म हो जाए, पहले मेरे पास क्या है, कार्बोकेटाइन फॉर्म हो जाए। तो अभी हमने देखा था कि मेरे पास ये अल्फा था, ये बीटा था, तो ये वाला केस किसका हम डील कर रहे हैं, ये बीटा अपने पास सेकेंडरी काइनेटिक आइसोटोप इफेक्ट की बात करें। यदि मेरा स्टार्टिंग में मेरे पास sp3 है, जो ये वाला कार्बन है मेरे पास क्या है, sp3 है, ठीक है, sp3 है। अब मेरे पास ये क्या हो गया, मेरे पास sp2 हो गया, मेरे पास क्या हो गया, मेरे पास ये sp2 carbon हो गया, ठीक। तो यहाँ पे हाइब्रिडाइजेशन फिर से चेंज हो गया, मेरे पास हाइब्रिडाइजेशन मेरे पास फिर से चेंज हो गया, ठीक। अब देखो यहाँ पे किसी किसी को आ रहा होगा कि सर रिएक्शन तो मतलब हम डील तो यहाँ पे हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम को यहाँ पे देख रहे हैं, मतलब इस कार्बन पे तो मेरे पास हाइब्रिडाइजेशन चेंज नहीं हुआ। तो देखो इसके अंदर जो ये वाला होगा, यहाँ पे जैसे ही कार्बोकेटाइन फॉर्म होगा मेरे पास, तो मेरे पास क्या होगा, हाइपर कॉन्जुगेशन होगा, हाइपर कॉन्जुगेशन होगा। मेरे पास बोल सकता हूँ कि मेरे पास जो हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम है, हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम है वो यहाँ पे ट्रांसफर हो जाए और कार्बोकेटाइन मेरे पास यहाँ पे फॉर्म हो जाए, यहाँ पे फॉर्म हो जाए अब की बार, ठीक है।
तो इसके केस में बोल सकता हूँ कि जो कार्बोकेटाइन है वो यहाँ से यहाँ तक वेरी कर रहा होता है मेरे पास, यहाँ से यहाँ तक वेरी कर रहा होता है। और इसका मतलब बोल सकता हूँ कि मेरे पास यहाँ पे कौन सा इफेक्ट होगा, यहाँ पे देखा जाए तो मतलब मेरे पास एस पी थ्री है से एस पी टू में चेंज हो रहा है, एस पी थ्री से मेरे पास किसमें चेंज हो रहा है, यहाँ पे एस पी टू में चेंज हो रहा है। इसका मतलब मेरे पास कौन सा इफेक्ट हो गया, सेकेंडरी काइनेटिक आइसोटोप इफेक्ट हो गया, ठीक है। और वो भी कौन सा वाला हो गया, यहाँ पे नॉर्मल वाला हो गया। और कौन सा वाला हो गया अपने पास, बीटा वाला हो गया, ठीक है, क्योंकि बीटा से अपने पास क्या हो रहा है, बीटा पे अपने पास हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम लगे हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम इसकी बात कर सकते हैं कि मेरे पास, मेरे पास क्या होगा, मतलब कौन सा होगा कौन सा नहीं होगा। अब देखो एक चीज और बता दूं मैं, यदि मेरे पास यदि अल्फा है, अल्फा है तो उसकी जो के एच अपॉन के डी की वैल्यू है वो एच कम, के एच अपॉन के डी की वैल्यू है वो एज कंपेयर टू अपने पास जो बीटा है, जो बीटा है उससे कम रहती है। मतलब अपने पास क्या है, K H upon K D in the case of beta अपने पास ज़्यादा रहता है एज कंपेयर टू अपने पास अल्फा, ठीक है, यहाँ पे अल्फा ज़्यादा रहता है। उसका रीज़न क्या बोलते हैं कि जो अपने पास जो मतलब स्ट्रेचिंग फ्रिक्वेंसी है, जो स्ट्रेचिंग फ्रिक्वेंसी है वो तो, तो उसके अंदर क्या देखते हैं, हाइपर कॉन्जुगेशन से देखते हैं। बीटा का केस किसके अंदर डील करते हैं हम, हाइपर कॉन्जुगेशन के अंदर डील करते हैं। और हाइपर कॉन्जुगेशन के अंदर डील क्यों डील करेंगे हम उसको, तो अपने पास जो बॉन्ड होगा वहाँ पे हम बोल सकते हैं कि अपने पास हाइपर कॉन्जुगेशन को क्या बोलते हैं, स्पेस कॉन्जुगेशन बोलते हैं ना, कि भाई स्पेस रेजोनेंस बोलते हैं मतलब, ठीक है। तो यहाँ पे यदि हाइपर कॉन्जुगेशन को देखा जाए ऑर्बिटल डायग्राम से, तो देखो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे, यहाँ पे जैसे यहाँ पे कार्बोकेटाइन फॉर्म हुआ अपने पास, देखो यहाँ पे क्या होगा, एक सेकेंड, यहाँ पे क्या होगा मेरे पास, यहाँ पे कार्बोकेटाइन फॉर्म होगा, ठीक है। कार्बोकेटाइन फॉर्म हुआ तो अब ये हाइड्रोजन होगा या ड्यूटेरियम होगा मेरे पास, तो इन स्पेस अपने पास क्या होता है, यहाँ पे रेजोनेंस होता है, ठीक है, इन स्पेस रेजोनेंस होता है, तो सी एच और सी डी की वैल्यू क्या होगी, लॉन्गर रहेगा वो बॉन्ड, क्योंकि एक्चुअली में क्या होता है कि ये बॉन्ड ब्रेक फुल्ली ब्रेक तो नहीं कर पाता ना, जब रेजोनेंस करता है तो हम क्या करते हैं, कहीं पे भी रेजोनेंस दिखाते थे पहले उसको डॉटेड डॉटेड से दिखाते हैं हम, यहाँ पे फुल्ली तो नहीं होता। तो जब वो उसके केस में बोल सकते हैं कि अपने पास जो बॉन्ड होगा वो क्या रहेगा, अपने पास लार्जर रहेगा, यहाँ पे क्या रहेगा, यहाँ पे लार्जर रहेगा। और दूसरी चीज़ ये भी बोल सकता हूँ, सॉरी, यहाँ पे एक चीज़ और बोल सकता हूँ मेरे पास, यहाँ पे यदि रेजोनेंस होगा, यदि मेरे पास रेजोनेंस होगा, देखो रेजोनेंस हुआ मेरे पास, तो यहाँ पे बोल सकता हूँ कि जो बॉन्ड ऑर्डर होगा उसमें क्या होगा, मेरे पास कमी होगी, बॉन्ड ऑर्डर में मेरे पास कमी होगी, तो के एच अपॉन के डी का मेरे पास जो इफेक्ट होगा, के एच अपॉन के डी का इफेक्ट होगा वो मेरे पास ज़्यादा ऑब्जर्व किया जाएगा, मतलब जो क्या करेगा, हाई ऑब्जर्व किया जाएगा, हाई ऑब्जर्व किया जाएगा, ठीक है। मतलब यदि मेरे पास कोई दो स्पीसीज है, उनकी जो बॉन्ड स्ट्रेंथ है वो एक एकदम मतलब सिमिलर सी है, सिमिलर सी है, तो मेरे पास के एच अपॉन के डी की वैल्यू में उतनी ज़्यादा मतलब उनको डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकता। जबकि इन द केस ऑफ अपने पास जो हाइब्रिडाइजेशन होगा, मतलब जो हाइपर कॉन्जुगेशन होगा, सॉरी हाइपर कॉन्जुगेशन होगा, उसके मतलब जो हाइड्रोजन होगा उसकी बॉन्ड अपने पास बॉन्ड लेंथ अपने पास कम हो, बॉन्ड लेंथ ज़्यादा हो जाएगी और बॉन्ड स्ट्रेंथ अपने पास क्या रहेगी, कम रहेगी, बॉन्ड स्ट्रेंथ कम रहेगी एज कंपेयर टू अपने पास के डी, तो वहाँ पे हाई ऑब्जर्व किया जाएगा। तो इसका मतलब बोल सकता हूँ कि जो beta secondary kinetic isotope effect है मेरा, जो beta secondary kinetic isotope effect है वो किसके मतलब को, कौन से केस में पढ़ा जाता है, हाइपर कॉन्जुगेशन के केस में पढ़ा जाता है। और वहाँ पे जो के एच अपॉन के डी की वैल्यू है वो हायर रहेगी as compare to K H upon K D in the case of, ये अल्फा है, ये अल्फा है और यहाँ पे ये किसकी बात है, ये बीटा की बात है, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट हम क्वेश्चंस को सोल्व करते हैं। अब ये बात हमने क्या करी, प्राइमरी और सेकेंडरी में देख ली कि मेरे पास क्या है क्या नहीं है। यदि मैं टेबल ड्रॉ करूँ यहाँ पे, यदि मैं टेबल ड्रॉ करूँ यहाँ पे, तो प्राइमरी में मेरे पास हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम मेरे पास आरडीएस में ब्रेक होने चाहिए, आरडीएस में ब्रेक होने चाहिए। डजेंट मैटर कि मेरे पास हाइब्रिडाइजेशन चेंज हो रहा है या नहीं हो रहा। मैं हाइब्रिडाइजेशन चेंज को एच से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, हाइब्रिडाइजेशन चेंज हो रहा है या नहीं हो रहा, ठीक है, ये बात बोल सकता हूँ। सेकेंडरी की बात करूँ मैं तो सेकेंडरी में मेरे पास हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम मेरे पास क्या होना चाहिए, ब्रेक नहीं होना चाहिए, किसमें, आरडीएस में, ठीक है, आरडीएस में मेरे पास ब्रेक नहीं होना चाहिए। और यदि आरडीएस में मेरे पास ब्रेक नहीं हुआ तो यहाँ पे भी बोल सकता हूँ कि एक बार के लिए मेरे पास हाइब्रिडाइजेशन चेंज हो या नहीं हो, ठीक है, चेंज हो या नहीं हो। कई कई केस होते हैं जिनमें हाइब्रिडाइजेशन चेंज नहीं होता और कई कई केस होते हैं जिनमें हाइब्रिडाइजेशन चेंज होता है, ठीक है। लेकिन मोस्टली ये बोल सकता हूँ कि मेरे पास यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे हाइब्रिडाइजेशन चेंज होगा। क्या बोल सकता हूँ, मेरे पास हाइब्रिडाइजेशन चेंज होगा, ठीक है, हाइब्रिडाइजेशन चेंज होगा। यदि ऐसे ही मैं इनवर्स की, ये किसकी बात कर रहा हूँ मैं, नॉर्मल की बात कर रहा हूँ, नॉर्मल की बात कर रहा हूँ। यदि नॉर्मल की बात करूँ मेरे पास तो यहाँ से बोल सकता हूँ कि मेरे पास जो के एच अपॉन के डी की वैल्यू है, के एच अपॉन के डी की वैल्यू है वो मेरे पास कितनी आनी चाहिए, वन से ग्रेटर आनी चाहिए, वन पॉइंट फोर तक आनी चाहिए। और ऐसे यदि इनवर्स की बात करूँ मैं, यदि मैं क्या करूँ इनवर्स की बात करूँ मैं यहाँ पे इनवर्स में मेरे पास के एच अपॉन के डी की वैल्यू कितनी आनी चाहिए, वन से मतलब बोल सकता हूँ जीरो पॉइंट सेवन से लेके वन तक आनी चाहिए, ठीक है। ये बात हम यहाँ पे समराइज कर सकते हैं, ठीक। अब मेरे पास जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसमें मेरे को डिफाइन करना है कि मेरे पास यहाँ पे क्या होगा, मतलब के एच अपॉन के डी की वैल्यू कितनी आएगी और सेकेंडरी काइनेटिक आइसोटोप इफेक्ट होगा या प्राइमरी काइनेटिक आइसोटोप इफेक्ट होगा। तो एक चीज़ और मैं बता दूं आपको कि कई कई केस क्या होते हैं, जैसे नॉर बोराइल सिस्टम हुए, नॉर बोराइल सिस्टम हुए, नॉर बोराइल सिस्टम हुआ, उसमें क्या होता है कि देखो जो हमने डिफाइन किया था, मतलब जो अपने पास यहाँ पे प्राइमरी की बात करूँ मैं, प्राइमरी में मतलब हमने के एच अपॉन के डी की वैल्यू कितनी डिफाइन की थी, हमने हमने बोला था कि 1.5 से लेके यहाँ पे कितने होने चाहिए, 8 तक होती है। लेकिन ये एक्चुअल में जब हम यदि इसको एक फिक्स टेम्परेचर पे, यदि फिक्स टेम्परेचर पे और फिक्स, फिक्स फ्रीक्वेंसी पे देखा जाए, फिक्स फ्रीक्वेंसी पे देखा जाए तो ये 2 से लेके 8 तक होती है, 2 से लेके 8 तक होती है। लेकिन कभी-कभी क्या होती है, 2 से नीचे भी आ जाता है। प्राइमरी में क्या होता है, कभी-कभी ये 2 से नीचे भी आ जाता है, ठीक है। यदि मैं सेकेंडरी की बात करूं मैं, तो सेकेंडरी में मेरे पास के एच अपॉन के डी की वैल्यू कितनी देखी हमने, 0.7 से लेके 1.4 तक देखी हमने एक्चुअल। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, जो ये 1.4 है वो क्या करता है अपने पास लेस देन 2, मतलब अपने नियर 2 बोल सकता हूँ, जैसे 1.9 हुआ, 1.98 हुआ, मेरे पास 2 को कभी क्रॉस नहीं करेगा ये, मे-, मेरे पास 2 को कभी क्रॉस नहीं करेगा। लेकिन अपने पास इनमें क्या होता है, थोड़ा सा चेंजेस आ जाता है, मतलब चेंजेस बोल सकते हैं कि मेरे पास थोड़ा सा इफेक्ट क्या करता है, ज़्यादा आ जाता है, मतलब जो बॉन्ड होता है उनमें क्या हो जाता है, यहाँ पे बढ़ जाता है, ठीक है। और जो ये हमने जो कैलकुलेट की है, जो 1.4 जो हमने के एच अपॉन के डी की वैल्यू, के एच अपॉन के डी की वैल्यू हमने यहाँ पे ऑब्जर्व की गई है बाई उससे जो अपने पास अभी डेरिवेशन थी उससे, वो किसके केस में की थी, अल्फा के केस में की थी हमने। यदि बीटा के केस में बोल रहे हैं कि अपने पास जो के एच अपॉन के डी है वो एज कंपेयर टू अल्फा से ज़्यादा होती है, ठीक है, इसीलिए बोलता हूँ कि इन केस ऑफ बीटा अपने पास जो के एच अपॉन के डी की वैल्यू है वो 1.4 से लेके अपने पास 1.98 या 99 तक भी अपने पास वेरी कर जाती है कभी, और बोल सकता हूँ 1.90 यहाँ पे 1.95 लिख लो यहाँ पे, ऐसा लिख सकते हैं हम यहाँ पे, ठीक है। तो ये बात हमें देखनी है यहाँ पे, ठीक है, ये बात भी हमें यहाँ पे समझना जरूरी है, ठीक। तो एक चीज़ यहाँ पे ये देख सकते हैं। अब यदि मैं क्वेश्चंस को सोल्व करूँ, पहला मेरे पास जो क्वेश्चन है उसमें मैंने बोला है कि मेरे पास ये क्या है, तो ये नॉर्बोराइल सिस्टम है, ये मेरे पास ब्रेक होके मतलब जो यहाँ पे पहले क्या है जो ओ टी एस है एज ए लिविंग ग्रुप निकल गया मेरे पास, यहाँ पे एज ए लिविंग ग्रुप निकल गया। हाइब्रिडाइजेशन की बात करूँ, मेरे पास हाइब्रिडाइजेशन मेरे पास एस पी थ्री है, और यहाँ पे हाइब्रिडाइजेशन की बात करूँ तो यहाँ पे देखो यहाँ पे इस कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज आ गया, तो मतलब बोल सकता हूँ मेरे पास यहाँ पे हाइब्रिडाइजेशन हो गया एस पी टू हो गया, एस पी टू हो गया मेरे पास, ठीक है। यहाँ पे ये बात हमने कर ली। अब मेरे पास यहाँ पे देखो एस पी थ्री से चला गया, एस पी टू में चला गया, यहाँ पे एस पी थ्री से किसमें चला गया, एस पी टू में चला गया मेरे पास, हाइब्रिडाइजेशन चेंज हो गया मेरे पास। तो थ्री माइनस टू देखूँ मेरे पास, यहाँ पे मेरे पास क्या हो गया, वन आ गया, मतलब पॉजिटिव है, मतलब मेरे पास नॉर्मल है, नॉर्मल Kinetic Isotope Effect है। हाइब्रिडाइजेशन चेंज हो रहा है मेरा यहाँ पे, तो मैं बोल सकता हूँ कि सेकेंडरी Kinetic Isotope Effect है, सेकेंडरी Kinetic Isotope Effect है। उसका रीजन क्यों बोल रहा हूँ मैं कि भाई मेरे पास हाइब्रिडाइजेशन चेंज हो रहा है और ये सेकेंडरी है, क्योंकि मेरे पास जो हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम है वो आरडीएस में मेरे पास क्या हो रहा है, आरडीएस में मेरे पास क्या हो रहा है, ब्रेक नहीं हो रहा मेरे पास, आरडीएस में मेरे पास क्या हो रहा है, ब्रेक नहीं हो रहा। अब मेरे को डिफाइन करना है कि ये अल्फा है या बीटा है, अल्फा है या बीटा है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे देखो यहाँ पे रिएक्शन कौन से कार्बन पे हो रही है, मतलब जो यहाँ पे निकलने वाला ग्रुप था वो कौन से वाला था, यहाँ पे इस ग्रुप से निकल रहा था मेरे पास, यहाँ पे इस ग्रुप से निकला, जबकि मेरे पास हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम कहाँ लगा हुआ है, मेरे पास यहाँ पे लगा हुआ है हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम। तो इसका मतलब बोल सकता हूँ कि ये कौन सा हो गया, यहाँ पे ये वाला अल्फा था मेरे पास, ये वाला कौन सा हो गया, ये बीटा हो गया मेरे पास। तो यहाँ पे कौन सा है, beta secondary kinetic isotope effect है, और वो भी कौन सा है, नॉर्मल है। तो इसकी के एच अपॉन के डी की वैल्यू कितनी आ सकती है, के एच अपॉन के डी की वैल्यू कितनी आ सकती है, 1.4 से ज़्यादा आएगी, 1.9 से कम आएगी। तो जो ऑब्जर्व की गई वो कितनी की गई, एट वन पॉइंट एट नाइन, ठीक है। ऐसे ही यदि मैं नेक्स्ट क्वेश्चन को देखूँ मैं, अब नेक्स्ट क्वेश्चन में फिर से वही मेरे पास बात आ गई कि मैं मेरे पास के एच अपॉन के डी की वैल्यू कितनी होगी कितनी नहीं होगी यहाँ पे, ठीक है। तो अब यहाँ पे मेरे पास देखो फिर से वही बात है, तो यहाँ पे देखा जाए मेरे पास तो देखो यहाँ पे इसमें यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे ये ब्रेक हो रहा है, यहाँ पे ये कार्बोकेटाइन फॉर्म हो जाएगा, ठीक है। ये वाला बॉन्ड यहाँ पे ब्रेक होके यहाँ पे कार्बोकेटाइन फॉर्म हो रहा है मेरे पास। अब मेरे पास कार्बोकेटाइन फॉर्म हो रहा है तो मेरे पास के एच अपॉन के डी की वैल्यू तो चेंज होगी, मतलब मेरे पास बोल सकता हूँ कि यहाँ पे मेरे पास एस पी थ्री था और यहाँ पे क्या हो गया, ये एस पी टू में चेंज हो गया। यहाँ पे किसमें चेंज हो गया, एस पी टू में चेंज हो गया। हाइब्रिडाइजेशन चेंज हो गया, मेरे पास थ्री से टू में जा रहा है, मतलब बोल सकता हूँ कि नॉर्मल है, नॉर्मल है, ठीक है, नॉर्मल है। और कौन सा है मेरे पास, सेकेंडरी Kinetic Isotope Effect है। उसका रीजन बोल रहा हूँ कि मेरे पास जो हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम है वो मेरे पास आरडीएस में क्या हो रहा है, ब्रेक नहीं हो रहा। आरडीएस में क्या हो रहा है, मेरे पास ब्रेक नहीं हो रहा, ठीक है। यहाँ पे ये बात हमने कर ली, ठीक है। अब बात ये है कि मेरे पास ये क्या है, अल्फा है या मेरे पास ये बीटा है, सबसे बड़ी बात ये आ जाती है अपने पास, ठीक है। तो यहाँ पे देखा जाए तो पहले तो हम बोल सकते हैं कि यहाँ पे कौन सा है, ये अपने पास बीटा है, लेकिन यहाँ पे भी मेरे पास जो के एच अपॉन के डी की वैल्यू है वो क्या ज़्यादा रहेगी मेरे पास, यहाँ पे मतलब बोल सकता हूँ वन पॉइंट फोर से ज़्यादा रहेगी। तो मतलब जो जिसके बीच में ये डाउट आते हैं ना कि सर ये हमेशा ही वन पॉइंट फोर से वन पॉइंट एट नाइन के बीच में रहेगी या वन पॉइंट नाइन के बीच में रहेगी, तो देखो हमने सारे केस डील करने के लिए यदि मेरे पास यहाँ पे जो ये वाला जो ये पी ऑर्बिटल है, इस पी ऑर्बिटल में मेरे पास कोई कॉन्जुगेशन में मेरे पास कोई सिस्टम दे रखा है कि मतलब जो अपनी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी यहाँ पे डोनेट कर सके, जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी यहाँ पे डोनेट कर सके, तो उसके अंदर अपने पास क्या होगा, पहले से ही इलेक्ट्रॉन डेंसिटी डोनेट कर चुका होगा, ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी पहले से डोनेट कर चुका होगा। तो जो मेरे पास 1.4 से 1.9 की बात कर रहा था मैं, 1.4 से 1.49 की बात कर रहा था, वो उतनी भी नहीं हो कि के एच अपॉन के डी की वैल्यू मेरे पास कितनी आती है, के एच अपॉन के डी की वैल्यू मेरे पास ऑब्जर्व की गई 1.10। तो इसका मतलब मेरे पास बोल सकता हूँ कि बीटा है, लेकिन in the case of beta भी अपने पास यहाँ पे क्या हो सकता है, के एच अपॉन के डी की वैल्यू कम हो सकती है, ठीक है। तो ये हमें पता चल गया कि भाई अपने पास यहाँ पे क्या होगा, अल्फा होगा या बीटा होगा। पहले चीज़ तो हम ये बता सकते हैं कि हमारे पास क्या होगा, अल्फा होगा या बीटा होगा, ठीक है। पहली बात ये हो गई। और दूसरी बात बोल सकते हैं अपने पास कि यहाँ पे मतलब सेकेंडरी है या प्राइमरी है, वो भी हमने देख लिया, ठीक। अपने पास यहाँ पे ये हम देख सकते हैं, तो ये बात हम यहाँ से कर सकते हैं। अब देखो यहाँ पे किसी किसी को ये भी डाउट आया होगा कि सर यहाँ पे दो पॉसिबिलिटी है मेरे पास कि एक हाइड्रोजन मेरे पास ये है और एक हाइड्रोजन ये है, जो मतलब हाइपर कॉन्जुगेशन की बात करें हम यहाँ पे हाइपर कॉन्जुगेशन की बात करें, हाइपर कॉन्जुगेशन की बात कर रहे थे ना हम कि जो बीटा हाइड्रोजन, बीटा अपने पास सेकेंडरी Kinetic Isotope Effect होता है, वो ऑलमोस्ट बोल सकते हैं कि हम हाइपर कॉन्जुगेशन के अकॉर्डिंग यहाँ पे डील करते हैं, ठीक है। अब मेरे पास एच वन भी है और एच टू भी है, तो इनमें से मतलब किसके केस में मेरे पास ज़्यादा होगा और किसके केस में अपने पास कम होगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखा जाता है फिर डाईहेड्रल एंगल, क्या किससे देखा जाता है, डाईहेड्रल एंगल। यदि डाईहेड्रल एंगल में बात करी जाए तो ये एच वन है, जो एच वन है एच वन है उसके केस में मैं बोल सकता हूँ ये क्या है अपने पास परपेंडिकुलर है एक तरह से, यहाँ पे क्या है परपेंडिकुलर है। तो इसके केस में मैं एच वन के केस में मेरे पास देखा गया कि एच अपॉन के डी की वैल्यू कितनी ऑब्जर्व की गई, वन की गई मेरे पास। जबकि जो मेरे पास जो एच टू है, एच टू में देखा जाए मेरे पास तो ये एच टू इसमें डायरेक्ट डोनेट कर सकता है ना, देखो ये डोनेट करेगा तो इसको इधर से आना पड़ेगा या इधर से आना पड़ेगा। जबकि मेरे पास जो एच टू है, एच टू क्या कर रहा है मेरे पास, जो एच टू है वो मेरे पास क्या डायरेक्ट लाइन कर रहा है, मतलब जो अपने पास जो ऑर्बिटल सिमेट्री है उसके करस्पॉन्डिंग डायरेक्ट अलाइन कर रहा है। तो इसका मतलब बोल सकता हूँ कि मेरे पास हाइड्रोजन यदि ड्यूटीरियम में मेरे पास थोड़ी सी भी बॉन्ड बॉन्ड स्ट्रेंथ में फर्क आया तो हाइड्रोजन के केस में मतलब ज़्यादा ओवरलैप हो जाएगा एज कंपेयर टू अपने पास ड्यूटीरियम, ठीक है। तो मेरे पास बोल सकता हूँ कि एच टू के केस में मेरे, मेरे पास के एच अपॉन के डी की वैल्यू कितनी आएगी वन पॉइंट टेन, और जबकि K H upon K D in the case of अपने पास एच वन में कितनी आएगी, एच वन में मेरे पास कितनी ऑब्जर्व की गई नियर वन, ठीक है। तो हम यहाँ पे ये देख सकते हैं। अब ये बात कर ली हमने किसकी, वन डिग्री और टू डिग्री, प्राइमरी और सेकेंडरी की बात कर ली। अब हम बात करते हैं स्टेरिक की। यदि स्टेरिक की बात करते हैं, ठीक है, स्टेरिक में देखो के एच अपॉन के डी की वैल्यू है ना जो वेरी करती रहती है, ये negative, negative in the sense negative की बात नहीं है, सॉरी, ये इन the case बोल सकते हैं ये वन से नीचे भी हो सकती है यहाँ पे, ठीक है, और वन से नीचे भी हो सकती है के एच अपॉन के डी की वैल्यू। यहाँ पे एक सेकेंड, के एच अपॉन के डी की वैल्यू है अपने पास वो क्या हो सकती है अपने पास वन से नीचे भी हो सकती है और अपने पास वन से ज़्यादा भी हो सकती है। यहाँ पे क्या हो सकती है वन से, एक सेकेंड, यहाँ पे देखो वन से कम हो गई और वन से भी ज़्यादा भी हो सकती है और वन से कम भी हो सकती है, ठीक है, के एच अपॉन के डी की वैल्यू। तो यदि इसकी बात करी जाए, इसकी बात की जाए तो देखो मेरे पास यहाँ पे लॉजिक वाली बात है, इसके केस में यदि किसी को ये हो मतलब कि यहाँ पे के एच अपॉन के डी की वैल्यू क्या आएगी क्या नहीं आएगी, तो देखा जाए तो मेरे पास यदि इससे इसमें चेंज करवा रहा है पहले मेरे को, अब मैं बोलूँ कि मेरे पास हाइड्रोजन है एक और एक मेरे पास ड्यूटेरियम है, तो हाइड्रोजन के केस में ये चेंज होना इजी है या ड्यूटेरियम के केस में चेंज होना ये इजी है। तो देखा जाए यहाँ पे, यहाँ पे हम मैं देख सकता हूँ कि मेरे पास यदि मैंने हाइड्रोजन लगा दिया तो मेरे पास सी एच थ्री ग्रुप रहेगा, ठीक है, और यदि मैंने ड्यूटेरियम लगा दिया तो मेरे पास सी डी थ्री ग्रुप रहेगा। अब देख सकता हूँ कि जो सी डी थ्री ग्रुप है मेरे पास, सी डी थ्री ग्रुप है उसका मतलब मैं बोल सकता हूँ कि जो साइज है वो स्मॉल है, साइज क्या है स्मॉल है एज कंपेयर टू मेरे पास किसके सी एच थ्री के, सी एच थ्री के कंपेरिजन में सी डी थ्री की वैल्यू मतलब जो साइज है एक्चुअल साइज है मॉलिक्यूल की वो मेरे पास कम है। तो इसका मतलब बोल सकता हूँ कि ये रोटेशन है जो मेरे पास जो सी डी थ्री होगा उसमें मेरे पास फास्ट होगा as compare to C H three. तो इसका मतलब मैं बोल सकता हूँ कि मेरे पास स्टेरिक है तो वहाँ पे के एच अपॉन के डी की वैल्यू मेरे पास क्या हो जाएगी, यहाँ पे लेस देन वन आ जाएगी, लेस देन वन आ जाएगी क्योंकि ड्यूटेरियम में मेरे पास फास्ट हो रहा है ना अब की बार, मतलब ड्यूटेरियम में मेरे पास फास्ट हो रहा है तो यहाँ पे के एच अपॉन के डी की वैल्यू क्या हो जाएगी, लेस आ जाएगी। और यहाँ पे बोल सकते हैं कि यहाँ पे कितनी ऑब्जर्व किए गए, इसके केस में ऑब्जर्व किए गए नियर अपने पास बोल सकते हैं जीरो पॉइंट सेवन से लेके जीरो पॉइंट एट तक इसकी वैल्यू अपने पास ऑब्जर्व की गई, ठीक है।
ऐसे यदि इसकी बात करें हम, यहाँ पे इसकी बात करें, यहाँ से यहाँ चेंज होने में मतलब मेरे पास के एच अपॉन के डी की वैल्यू क्या रहेगी, क्या नहीं रहेगी, ठीक है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं के एच अपॉन के डी की वैल्यू, तो देखो मेरे पास सी डी थ्री रहेगा, एक तो मेरे पास सी डी थ्री रहे, यहाँ पे इसकी बात कर रहा हूँ, और एक मेरे पास सी एच थ्री रहे। तो इन दोनों में से मतलब मेरे पास किसके केस में मतलब यहाँ पे ये वाला फॉर्म मतलब बेटर मतलब अलाइन करेगा। तो देखो यहाँ पे मेरे पास जो सी एच थ्री है वो इक्वेटोरियल है, सॉरी यहाँ पे एक्सियल है, यहाँ पे सी एच थ्री मेरे पास क्या है, यहाँ पे ये एक्सियल है, यहाँ पे सी एच थ्री मेरे पास एक्सियल है, जबकि मेरे पास यहाँ पे जो सी एच थ्री है वो क्या है, इक्वेटोरियल है। और मेरे को पता है, मेरे को पता है कि सी एच थ्री मेरे पास क्या है, लार्ज साइज में है, लार्ज साइज है एज कंपेयर टू मेरे पास C D three, as compare to मेरे पास किसमें सी डी थ्री। तो मेरे पास जो सी एच थ्री होगा, सी एच थ्री होगा वो मेरे पास कहाँ पे लाई करना पसंद करेगा, मतलब मेरे पास कहाँ पे रहना पसंद करेगा, ये इक्वेटोरियल में रहना पसंद करेगा। तो मैं बोल सकता हूँ कि मेरे पास सी एच थ्री क्या है, फेवरेबल, मतलब सी एच थ्री यहाँ पे डोमिनेट हो जाएगा मेरे पास, सी एच थ्री डोमिनेट हो गया मेरा यहाँ पे। तो मैं बोल सकता हूँ कि मेरे पास के एच अपॉन के डी की वैल्यू कितनी आएगी, के एच अपॉन के डी की वैल्यू मेरे पास कितनी आनी चाहिए यहाँ पे अब की बार, यहाँ पे नॉर्मल, नॉर्मल के केस में बोल सकता हूँ मेरे पास यहाँ पे नियर वन आएगी, नियर कितनी आएगी, वन आएगी। तो स्टेरिक के अकॉर्डिंग यदि मेरे पास बहुत ज़्यादा बल्कि ग्रुप हुआ तो वो उसके अकॉर्डिंग चेंज हो जाता है, ठीक है। तो मेरे पास यहाँ पे कितनी वैल्यूज आई मेरे पास यहाँ पे, यहाँ पे स्टेरिक है, पहली बात तो मैं बोल दूँ कि स्टेरिक काइनेटिक आइसोटोप इफेक्ट है, ठीक है। और के एच अपॉन के डी की वैल्यू मेरे पास कितनी है, नियर वन, ठीक। हम यहाँ पे ये देख सकते हैं। अब मैंने क्या किया, इन जो भी हमने अब तक पढ़ा है, जो भी हमने अब तक पढ़ा है उनको मैंने समराइज किया है यहाँ पे, तो हम उसको देख सकते हैं कि मतलब मेरे पास क्या है क्या नहीं है। प्राइमरी की बात करूँ मैं, प्राइमरी की बात करूँ तो मैंने बोला है कि breaking of C H bond in R D S, ये बात मैंने बहुत बार बोली है, एक बार भी नहीं, दो बार, तीन बार, चार बार, बहुत बार बोली है मैंने। मैक्सिमम कितनी होनी चाहिए, मैक्सिमम वैल्यू एट होती है, लेकिन मेरे पास हायर होगी वो किसके केस में रहेगी, यहाँ पे टनलिंग होगा मेरे पास, यदि मेरे पास क्या रहा, टनलिंग रहा मेरे पास यहाँ पे, ठीक है, तो उसके केस में मेरे पास क्या रहेगा, यहाँ पे हायर भी हो सकती है, किसके, किससे, एट से, ठीक है। तो यदि लोअर की बात करूँ तो लोअर में हमने देखा था अर्ली स्टेज और जो लेट स्टेज थी उनमें मेरे पास क्या है, के एच अपॉन के डी की वैल्यू कितनी, एट से कम हो गई थी, एट से कम हो गई थी। ऐसी यदि मैं सेकेंडरी की बात करूँ, सेकेंडरी के नॉर्मल की बात करूँ तो मैंने वो क्या बोला था यहाँ पे कि हाइब्रिडाइजेशन चेंज होना चाहिए, ठीक है, हाइब्रिडाइजेशन चेंज होना चाहिए और वह वो किससे होना चाहिए, एस पी टू से, एस पी थ्री से एस पी टू में होना चाहिए, या फिर मेरा पास एस पी टू से एस पी में भी हो सकता है, ठीक है। ये बात हम यहाँ पे देख सकते हैं। अपने पास मैक्सिमम कितनी होती है, वन पॉइंट फोर वन होती है, ठीक है, वन पॉइंट फोर वन होती है, ठीक। अर्ली और लेट स्टेज में मेरे पास कम भी हो सकती है और can not be much larger than, can not be larger than one point four one, ठीक है। ये हमने बात की थी अल्फा के केस में, ठीक है। यदि बीटा की बात करेंगे हम थोड़ी सी देर में बाद में, बीटा में के केस में कितनी हो सकती है कितनी नहीं हो सकती है, ठीक है।
अब देखो यदि मेरे पास इन्वर्स रहा, मेरे पास इन्वर्स रहा तो इन्वर्स में हमने बात की थी कि एस पी टू से मेरे पास एस पी थ्री में चेंज होना चाहिए या एस पी से एस पी टू में चेंज होना चाहिए। मतलब टू माइनस थ्री मेरे मेरे पास माइनस वन आ रहा है, इसका मतलब मैं बोल सकता हूँ कि मेरे पास क्या है, इन्वर्स है, ठीक है। इसकी वैल्यू मेरे पास कितनी होती है, मैक्सिमम मेरे पास कितनी होती थी, मतलब मैक्सिमम यहाँ से स्टार्ट की थी जीरो पॉइंट सेवन से लेके जीरो यहाँ पे वन तक हमने की बात की थी, वन पॉइंट जीरो तक बात की थी, ठीक है, इसमें। और यहाँ पे किसमें कम किसमें हो सकती है, अर्ली और लेट स्टेज में। और यहाँ पे बोला जाए कि इनवर्स अल्फा टू में मतलब can not be much larger, मतलब मेरे पास कम नहीं हो सकती, इससे ज़्यादा नहीं हो सकती, ठीक है। लेकिन देखा जाता है कि यहाँ पे जो 0.7 से लेके वन तक की बात करें तो वो उसको उसी में डील करते हैं। लेकिन मोस्ट ऑफ the case में अपने पास यहाँ पे जो 0.7 है वो मैक्सिमम बोल सकते हैं, क्योंकि अब तक हमने जितने भी एग्जाम्पल देखे उनमें 0.7, 0.73 ऐसे ही देखे हैं ना हमने, ठीक है। तो मतलब बोल सकता हूँ कि ये can not नहीं, यहाँ पे can not मत लिखो, यहाँ पे can be much larger than 0.7 but but it should be but it should be less than one, it should be less than one, ठीक है। यहाँ पे ये लिख सकते हैं हम, ठीक है, यहाँ पे ये बात। अब बीटा टू की बात करें, बीटा टू की बात करें मतलब यहाँ बीटा टू मतलब in the sense beta hydrogen पे मतलब सेकेंडरी Kinetic Isotope की बात करें तो यहाँ पे कौन सी की बात कर रहे थे, हाइपर कॉन्जुगेशन की बात कर रहे थे। किसकी बात कर रहे थे यहाँ पे, हाइपर कॉन्जुगेशन की बात कर रहे थे हम। और हाइपर कॉन्जुगेशन में भी हमने बोल रखा था कि भाई यदि ये कितनी हो सकती है, 1.41 से लेके अपने पास कितनी हो सकती है, 1.95 भी हो सकती है। तो हम क्या करते हैं, जनरल वे में देखा जाए तो हमने कभी एक केस ऐसा भी पढ़ा था उसके अंदर अपने पास यहाँ पे 1 पॉइंट समथिंग की कुछ भी आई थी, तो हम बोल सकते हैं कि इन the case of यहाँ पे जो बीटा अपने पास सेकेंडरी Kinetic Isotope Effect है वो कि उसकी वैल्यू कितनी हो सकती है, 1 से लेके अपने पास लेस देन 2 हो सकती है, लेस देन कितनी हो सकती है, 2 हो सकती है, ठीक है। मतलब यहाँ पे लिखा है 1 टू, यहाँ पे up to a 1 degree kinetic isotope effect, ठीक है, यहाँ पे हम ये बात कर सकते हैं। और ये किसके मतलब लोअर केस में देखा जाए तो हम बोल सकते हैं कि लोअर केस किसके केस में हमने डाईहेड्रल अलाइनमेंट में, तो यहाँ पे हमने देखा था कि जो डाईहेड्रल अलाइनमेंट था उसके अंदर मेरे पास कितना आ रहा था, 1.0 आ रही थी, 1.0 आ रही थी ना। जो लास्ट एग्जांपल हमने यहाँ पे देखो, यहाँ पे अभी लास्ट एग्जांपल जो हमने यहाँ पे सोल्व किया उसमें अपने पास कहाँ गया वो ये वाला, तो एच वन के केस में मेरे पास डाईहेड्रल एंगल के केस में मैंने डील किया था और उसमें के एच अपॉन के डी की वैल्यू कितनी बोली थी मैंने, यहाँ पे 1 बोला था मैंने, ठीक है। और अपने पास जो अदर था एच टू के केस में मैंने कितना बोला था, यहाँ पे एच टू के केस में 1.1 देखा था यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे अमाउंट मतलब जो अमाउंट है, मतलब जो मैक्सिमम यहाँ पे के एच अपॉन के डी की वैल्यू वो किस पे डिपेंड करती है, अमाउंट ऑफ हाइपर कॉन्जुगेशन पे यहाँ पे डिपेंड करता है, अमाउंट ऑफ हाइपर कॉन्जुगेशन पे डिपेंड करता है। ऐसे ही मेरे पास स्टेरिक की देखी, तो स्टेरिक यदि लार्जर होगा in the case of C H, C H में मतलब लार्ज होगा ना, क्योंकि सी एच अपने पास C D, C H three और सी डी थ्री को ही देखें हम तो सी एच थ्री मॉलिक्यूल मेरे पास लार्ज ग्रुप है, ठीक है, as compare to C D three group. तो इसका मतलब मेरे पास Steric KIEI Isotope Effect होगा वहाँ पे, और ये इसकी जो वैल्यूज है वो डिपेंड करता है कि मेरे पास कितना स्टेरिक है और कितना नहीं है, ठीक है। तो हमने इसका यहाँ पे ये कॉन्क्लूजन निकाल लिया। अब क्या करते हैं, हम कुछ एग्जाम्पल्स यहाँ पे क्या कर लेते हैं, सोल्व कर लेते हैं यहाँ पे, ठीक है। अब देखो यहाँ पे मेरे पास हाइड्रोजन रहे, यहाँ पे मेरे पास हाइड्रोजन यहाँ रहे, यहाँ पे ड्यूटेरियम रहे, मेरे पास हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम है मेरे पास, सपोज करो यहाँ पे, और मेरे पास हीट दे रखी है। तो पहले तो आपको ये देखना चाहिए कि अपने पास कौन सी रिएक्शन है। यहाँ पे ये सिग्मा ट्रॉपी है, सिग्मा ट्रोपिक रिएक्शन है, और क्लेजन रिएक्शन है, क्लेजन रीअरेंजमेंट है या नहीं है। देखो यहाँ पे देखा जाए one two three, one two और थ्री, यहाँ पे मेरे पास ऑक्सीजन क्या है, रिंग में है, ऑक्सीजन मेरे पास किन रिंग में है, ठीक है। तो मेरे पास कोप तो नहीं है, क्लेजन हो गई यहाँ पे। अब देखा जाए तो थ्री थ्री के बीच में क्या होगा, मतलब बॉन्ड फॉर्म होगा, थ्री थ्री के बीच में क्या होगा, बॉन्ड फॉर्मेशन होता है मेरे पास, बॉन्ड फॉर्मेशन होता है यहाँ पे, ठीक है। और जो वन और वन है उनके बीच में क्या होता है, बॉन्ड ब्रेक होता है मेरे पास, बॉन्ड क्या होता है मेरे पास, ब्रेक होता है, ठीक है। भाई मैं ब्रेक करके देख लेता हूँ मेरे पास यहाँ पे, तो मेरे पास बोल सकता हूँ कि ये क्या होगा, वहाँ पे ये डबल बॉन्ड ओ आ जाएगा, यहाँ पे सिंगल बॉन्ड हो जाएगा, यहाँ पे मेरे पास क्या हो जाएगा, डबल, यहाँ पे बॉन्ड फॉर्म हो जाएगा, और मेरे पास यहाँ पे ये हाइड्रोजन था, यहाँ पे, यहाँ पे मेरे पास हाइड्रोजन है, यहाँ पे मेरे पास हाइड्रोजन है, और इन्हीं को हम बोल रहे हैं कि यहाँ पे ये किससे एक्सचेंज हो सकते हैं, यहाँ पे ये ड्यूटीरियम से मेरे पास क्या हो सकते हैं, यहाँ पे ये एक्सचेंज हो सकते हैं, ठीक है। अब देखो इसके अंदर दो चीज़ें हैं, इसके अंदर मेरे पास दो इफेक्ट है, देखो कौन कौन से हैं वो मैं बता देता हूँ। एक तो जो मेरे पास जो थ्री डिग्री, जो थ्री नंबर कार्बन है, थ्री नंबर कार्बन है, थ्री नंबर कार्बन है, उस पर मेरे पास हाइब्रिडाइजेशन पहले था एस पी टू, जबकि मेरे पास अब कितना है, ये एस पी थ्री है। तो इसका मतलब मैं बोल सकता हूँ कि यहाँ पे हाइब्रिडाइजेशन मेरे पास एस पी टू से किसमें जा रहा है, एस पी थ्री में जा रहा है। तो मैं बोल सकता हूँ इनवर्स, इनवर्स क्या हो गया, सेकेंडरी काइनेटिक आइसोटोप इफेक्ट हो गया, ठीक है। उसका रीजन क्यों बोल रहा हूँ मैं, क्या रीजन बोल रहा हूँ मेरे पास कि मेरे पास जो हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम है वो मेरे पास आर डी एस में तो मेरे पास ब्रेक नहीं हुआ, आर डी एस में तो मेरे पास क्या हुआ, ब्रेक नहीं हुआ, इसका मतलब मेरे पास सेकेंडरी काइनेटिक आइसोटोप इफेक्ट है। तो ये बात हमने यहाँ पे कर ली। और जो मेरे पास यहाँ पे एच वन की, यहाँ पे कार्बन वन की बात करूँ तो कार्बन वन पे मेरे पास एस पी थ्री था पहले, और अब यहाँ पे क्या हो गया मेरे पास, यहाँ पे एस पी टू हो गया, एस पी टू हो गया। तो मेरे पास जो हाइब्रिडाइजेशन हो रहा है, हाइब्रिडाइजेशन चेंज किससे हो रहा है, एस पी थ्री से मेरे पास क्या हो रहा है, एस पी टू में हो रहा है। तो मेरे पास कौन सा हो गया, नॉर्मल काइनेटिक आइसोटोप इफेक्ट हो गया, नॉर्मल काइनेटिक आइसोटोप इफेक्ट हुआ, और वो भी कौन सा हुआ, सेकेंडरी काइनेटिक आइसोटोप इफेक्ट हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे ये बात हम देख सकते हैं।
तो ये वाला मेरे पास क्वेश्चन है। अब मेरे पास जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, पहले बहुत अच्छे से देखना मतलब क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। यदि इसका प्रोडक्ट देखा जाता है तो प्रोडक्ट कैसे फॉर्म होता है, पहले तो मैं आपको प्रोडक्ट फॉर्म बता देता हूँ कैसे होता है कैसे नहीं होता। ये नेगेटिव इस हाइड्रोजन पे यहाँ पे अटैक करता है, यहाँ पे हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम दोनों कुछ भी हो सकता है, इस पे अटैक करता है, ठीक है। ये यहाँ पे इधर मूव करता है, यहाँ पे ये इधर मूव करता है अपने पास, यहाँ पे ये जैसे इसने यहाँ पे जो नेगेटिव फॉर्म हुआ यहाँ पे, ये क्या होगा, यहाँ पे नेगेटिव फॉर्म होगा और जो नेगेटिव फॉर्म होगा वो इधर रेजोनेट करेगा और इसको निकाल देगा मेरे पास। तो फाइनल प्रोडक्ट को देखा जाए मेरे पास तो मेरे पास फाइनल प्रोडक्ट कुछ ऐसा फॉर्म होता है मेरे पास, यहाँ पे डबल बॉन्ड आ जाता है और अपने पास यहाँ पे ये क्या होता है, यहाँ पे P H S E O H बन जाता है, P H S E O H बन जाता है, ठीक है। अब मेरे को ये बताओ कि इसके अंदर मेरे पास कौन सा तो काइनेटिक, कौन सा Kinetic Isotope Effect है, प्राइमरी है या सेकेंडरी है। अब देखा जाए तो मेरे पास देखो जो आरडीएस है, पहली बात तो ये आरडीएस है, आरडीएस स्टेप ही मैंने यहाँ पे लिखी है। आरडीएस स्टेट स्टेप में ही मेरे पास यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम ब्रेक हो रहा है, तो मेरे पास सेकेंडरी नहीं हो गया, कौन सा है, प्राइमरी है। ये बात मैंने यहाँ से डिफाइन कर ली। अब मेरे पास प्राइमरी में के एच अपॉन के डी की वैल्यू कितनी होगी, आपके अकॉर्डिंग कितनी होनी चाहिए यहाँ पे। देखो हमने नॉर्मल देखा था, जो नॉर्मल देखा था हमने बोला था कि के एच अपॉन के डी की वैल्यू मेरे पास नियर एट आती है, लेस देन एट बोल दूँ या थोड़ी सी मतलब नियर एट बोल देता हूँ, ठीक है। लेकिन मैंने एक केस और बोला था कि जब मेरे पास हाइड्रोजन ब्रेक हो रहा हो, मतलब मेरे पास हाइड्रोजन क्या हो रहा, हाइड्रोजन ट्रांसफर हो रहा हो, तो उसके अंदर मेरे पास के एच अपॉन के डी की वैल्यू कितनी थी, के एच अपॉन के डी की वैल्यू मेरे पास कितनी आ रही थी वहाँ पे, वहाँ पे आ रही अपने पास कितनी आ रही थी वहाँ पे के एच अपॉन के डी की वैल्यू मेरे पास, उसमें जो एक, एक केस देखा था उसमें मेरे पास थर्टीन, थर्टीन थाउजेंड आ रही थी। तो ऐसे ही इसके केस में यहाँ पे देखो, यहाँ पे हाइड्रोजन ट्रांसफर हो रहा है ना, यहाँ पे ये कंसर्टेड मैकेनिज्म है। ये कौन सी मैकेनिज्म है अपने पास, कंसर्टेड मैकेनिज्म है। और यहाँ पे अपने पास के एच अपॉन के डी की वैल्यू बहुत ज़्यादा होती है, अपने पास के एच अपॉन के डी की वैल्यू बहुत ज़्यादा होती है, और वो किसके अकॉर्डिंग देखी जाती है मेरे पास, किसके अकॉर्डिंग देखी जाती है मेरे पास यहाँ पे, इसकी के एच अपॉन के डी की वैल्यू मेरे पास टेन टू की पावर सेवन होती है, और वो अपने पास टनलिंग के अकॉर्डिंग देखी जाती है। किसके अकॉर्डिंग देखी जाती है, टनलिंग के अकॉर्डिंग अपने पास के एच अपॉन के डी की वैल्यू आती है, ठीक है इसकी। तो यहाँ पे ये देख सकते हैं हम। अब देखो जो मेरे पास ये वाला क्वेश्चन है, जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, ठीक है, के एच अपॉन के डी की I think मेरे को एग्जैक्ट रिमेंबर याद नहीं है, मतलब कि कितनी है कितनी नहीं है, मेरे को दो चीज़ में कंफ्यूजन है, या तो यहाँ पे इसकी सेवेंटी होती है या मेरे पास टेन टू पावर सेवन होती है, बट ये इसकी जो भी के एच अपॉन के डी की वैल्यू होती है वो मेरे पास कितनी रहती है, बहुत ज़्यादा रहती है, ठीक है। यहाँ पे ये देख सकते हैं हम। और जो ये नेक्स्ट वाला क्वेश्चन है, अब नेक्स्ट वाले क्वेश्चन की बात करूँ तो बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। यहाँ पे पहले तो ये हमें ये ही डिफाइन करने में प्रॉब्लम आ जाएगी कि मेरे पास यहाँ पे कौन सी रिएक्शन होने वाली है कौन सी नहीं होने वाली है, ठीक है।
तो देखो मेरे पास यहाँ पे देखा गया तो ये वाली पहले बात, अब जो यदि रिएक्शन मैकेनिज्म जिसने जिसने भी मतलब रिएक्शन मैकेनिज्म पढ़ा होगा, जिसने भी रिएक्शन मैकेनिज्म पढ़ा होगा, उसके मन में यहाँ पे पहले से ही मतलब थॉट्स आ गई होगी कि कौन सी रिएक्शन है, कौन सी रिएक्शन है बताओ। यहाँ पे रिएक्शन को देखा जाए तो मेरे पास बोल सकता हूँ मेरे पास टू पी प्लस फैक्टर है, टू पी प्लस फैक्टर है, टू पी प्लस फैक्टर है तो मेरे क्या होगा, एलिमिनेशन होगा, यहाँ पे एलिमिनेशन होगा, ठीक है। अब मेरे पास एलिमिनेशन में मेरे पास ई वन भी हो सकती है, ई टू भी हो सकती है, ई वन सी बी भी हो सकती है। यदि किसी ने रिएक्शन मैकेनिज्म का चैप्टर देखा होगा तो वो तो इजी वे में बता देगा मेरे पास यहाँ पे कौन सी वाली रिएक्शन होगी, यहाँ पे मेरे पास कौन सी होगी, यहाँ पे ई टू होगी यहाँ पे, ठीक है। वो आप चैप्टर में देख लेना भाई मैं ई टू क्यों बोल रहा हूँ, ठीक है। वो आपको वहाँ पे भी तो पढ़ना जरूरी है ना, यदि मैं सारी बातें यहीं पे बता दूंगा तो आप वहाँ पे जाके क्या देखोगे, तो यहाँ पे ई टू है। अब यदि ई टू की बात करूँ मैं, ई टू की बात करूँ तो देखो मैं यहाँ पे इसको वापस लिख रहा हूँ मैं, ठीक है। मेरे पास यहाँ पे क्या है, ये बी आर है, ठीक है, यहाँ पे हाइड्रोजन है और ड्यूटेरियम है। मेरे पास बेस आएगा, मेरे पास बेस आएगा, ये हाइड्रोजन को अपस्टेट करेगा और जैसे हाइड्रोजन को अपस्टेट करेगा ये इधर रेजोनेट करेगा और यहाँ पे बी आर को मेरे पास ऐसे निकाल देगा। बी आर को मेरे पास ऐसे निकाल दिया इसने, तो मेरे पास देखो यहाँ पे फाइनल प्रोडक्ट कौन सा हो गया, ये वाला फाइनल प्रोडक्ट हो गया। अब देखो मैं इतनी देर से बोल रहा था कि मेरे पास जो मेरे पास जो सेकेंडरी Kinetic Isotope Effect होता है उसमें मेरे पास हाइब्रिडाइजेशन चेंज होता है, हाइब्रिडाइजेशन चेंज होता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे भी मेरे पास हाइब्रिडाइजेशन चेंज हो गया। लेकिन देखो यहाँ पे तुमने नोट किया होगा कि मेरे पास जो हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम है, जो हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम है वो मेरे पास आरडीएस में मेरे पास पार्टी, पार्टिसिपेट कर रहे हैं। हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम मेरे पास आरडीएस में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। डजेंट मैटर मेरे पास यहाँ पे हाइब्रिडाइजेशन चेंज हो रहा है या नहीं हो रहा। पहले तो मैंने यही देख लिया कि मेरे पास हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम है वो मेरे पास क्या है, रिएक्शन में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। इसका मतलब मेरे पास कौन सा हो गया यहाँ पे, प्राइमरी Kinetic Isotope Effect हो गया, प्राइमरी Kinetic Isotope Effect हो गया, ठीक है। ये बात हम यहाँ पे कर सकते हैं। यदि मैं ऐसे ही जो मैंने ये एग्जाम्पल लिया है, देखो इनोलेट सबको फॉर्म करना आता है, इनोलेट सबको फॉर्म करना आता है। अब यहाँ पे देखा जाए कि यहाँ पे मतलब मेरे पास क्या होगा, पहले तो इनोलेट फॉर्म कर लेता हूँ मैं। यहाँ पे मेरे पास इनोलेट फॉर्म हो गया, यहाँ पे ये वाला इनोलेट फॉर्म हो गया, ठीक है। मतलब बेस आया, जो ये वाला हाइड्रोजन था इसको अपस्टेट किया इसने यहाँ पे, और ये इनोलेट फॉर्म हो गया। अब मेरे पास पूछा जाए कि ये प्राइमरी है या सेकेंडरी है, तो देखो मेरे को पता है कि आरडीएस में मेरे पास आरडीएस में मेरे पास हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम ब्रेक हो रहा है, ब्रेक हो रहा है, तो मेरे पास जो ये होगा वो होगा कौन सा, one degree primary kinetic isotope effect होगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम इसको भी यहाँ पे पता लगा सकते हैं। तो इसमें भी कौन सा हो गया अपने पास, प्राइमरी काइनेटिक हो गया, ये वाला था उसमें भी प्राइमरी Kinetic Isotope Effect हो गया। अब देखो यदि मैं इन कंक्लूजन बोलूँ, मैं इन कंक्लूजन बोलूँ तो मेरे पास यहाँ पे कौन सी रिएक्शन थी, ई टू रिएक्शन थी। ई टू रिएक्शन में मेरे पास कौन सा होगा, Kinetic Isotope Effect होगा, और वो भी कौन सा होगा यहाँ पे, प्राइमरी काइनेटिक आइसोटोप इफेक्ट होगा, ठीक है। मैं आपको रिएक्शन वाइज भी बताता जाऊंगा कि मेरे पास एस एन वन हुई, एस एन टू हुई, या मेरे पास ई टू हुई, तो उनमें मेरे पास कौन सा काइनेटिक आइसोटोप इफेक्ट होगा और कौन सा नहीं होगा, ठीक है। मैं आपको ये बताता जाऊंगा, ठीक। ये बात हमने यहाँ पे कर ली। यदि नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन में मेरे पास क्या है, यहाँ पे, यहाँ पे ये वाला है वो एज ए लिविंग ग्रुप होता है। हमें ये सब चीज़ें हमें पहले पढ़ चुके हैं हम। ये हाइड्रोजन यहाँ पे इसको अपस्टेट करेगा, हाइड्रोजन इसको क्या करेगा, अपस्टेट करेगा, ये इधर पार्टिसिपेट करेगा, ये एज ए लिविंग ग्रुप निकल जाएगा। तो एट the end मेरे पास यहाँ पे क्या रहेगा, यहाँ पे ये वाला प्रोडक्ट फॉर्म हो गया। यहाँ पे ये एस पी थ्री था, एस पी थ्री था, एस पी टू हो गया। यदि किसी के दिमाग में आ रहा होगा काइनेटिक मतलब सेकेंडरी काइनेटिक आइसोटोप, वो गलत है। उसका रीजन ये है कि मेरे पास हाइड्रोजन और मेरे पास ड्यूटेरियम है, वो मेरे पास किस में, आर डी एस में मेरे पास पार्टिसिपेट कर रहे हैं, आर डी एस में मेरे पास पार्टिसिपेट कर रहे हैं, तो यहाँ पे कौन सा हो गया, ये वन डिग्री मतलब प्राइमरी काइनेटिक आइसोटोप इफेक्ट हो गया, ठीक है। यहाँ पे हम ये बोल सकते हैं। ऐसे ही यदि मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करूँ, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है शायद, ये तो हमने पहले भी कर लिया था, यहाँ पे हमने देख लिया था कि यहाँ पे क्या हो रहा था। प्रोडक्ट को देखा जाए मेरे पास तो प्रोडक्ट मेरे पास यहाँ पे सी ओ एच हो रहा था, यहाँ पे मेरे पास सी एन था, यहाँ पे हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम है, ये क्या है, हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम है। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे कौन सा एस पी टू है और यहाँ पे क्या हो गया, ये एस पी थ्री है। कोई हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम मेरे पास ब्रेक नहीं हो रहा, कोई हाइड्रोजन ड्यूटेरियम ब्रेक नहीं हो रहा। इसका मतलब मैं बोल सकता हूँ कि मेरे पास एस पी टू से एस पी थ्री में जा रहा है, सेकेंडरी काइनेटिक आइसोटोप इफेक्ट है, इनवर्स है, इनवर्स है, ठीक है। ये बात हम यहाँ से बोल सकते हैं। अब मेरे पास जो नेक्स्ट वाला एग्जाम्पल है, जो मेरे पास जो नेक्स्ट वाला एग्जाम्पल है उसमें आपको डिफाइन करना है, उसमें आपको डिफाइन करना है कि मेरे पास ये वन डिग्री है या सेकेंडरी काइनेटिक आइसोटोप इफेक्ट है, ठीक है। आपको ये डिफाइन करना है। अब मैं आपको बता देता हूँ, चलो ठीक है, मैं आपको ये सॉल्व करवा देता हूँ। मेरे पास यहाँ पे तो मैं देख सकता हूँ कि मेरे पास यहाँ पे देखा जाए, यहाँ पे देखा जाए मेरे पास, तो मैं बोल दूँ कि ये मेरे पास क्या हो गया। देखो यहाँ पे इसका प्रोडक्ट देखा जाए तो प्रोडक्ट तो मेरे को पता है कि एट the end मेरे पास प्रोडक्ट क्या होगा, यहाँ पे ये इस पर अटैक करेगा, ये इसको निकाल देगा। यहाँ पे प्रोडक्ट की बात करूँ मैं तो प्रोडक्ट मेरे पास यहाँ पे क्या होगा, ये हाइड्रोजन है, यहाँ पे मेरे पास क्या रह जाएगा, ये ओ एच आ जाएगा, और यहाँ पे मेरे पास क्या हाइड्रोजन है, ये हाइड्रोजन ड्यूटेरियम हो सकता है, ठीक है, हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम है यहाँ पे। तो फाइनल प्रोडक्ट तो मेरे पास यहाँ पे ये सी एच थ्री भी है, फाइनल प्रोडक्ट तो मेरे पास ये वाला फॉर्म हो गया। अब मेरे को ये डिफाइन करना है कि मतलब मेरे पास रिएक्शन किस स्टेप से गई, कैसे गई, कैसे नहीं गई, ठीक है। तो देखो मेरे पास यहाँ पे हाइब्रिडाइजेशन क्या था, एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन था। यहाँ पे मेरे पास कौन सा था, एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन है, ठीक है।
अब यदि मेरा पास sp3 से नहीं, सॉरी यहाँ पे भी sp3 है ना अपने पास, सॉरी यहाँ पे भी अपने पास क्या है, sp3 hybridisation है, sp3 hybridisation है, मतलब हाइब्रिडाइजेशन तो मेरे पास चेंज नहीं हो रहा, ठीक है। मतलब इसका बोल सकता हूँ कि मेरे पास यदि अब मैं सेकेंडरी में बोल रहा था कि मतलब एक तो अपने पास मेथड था कि sp2 से sp3 में चेंज हो या sp3 से sp2 में चेंज हो। अब मेरे पास यहाँ पे कोई हाइब्रिडाइजेशन चेंज ही नहीं हुआ, ठीक है, पहली बात। दूसरी बात हमने बोली थी, दूसरी बात हमने क्या बोली थी कि यदि मेरे पास हाइड्रोजन या ड्यूटीरियम मेरे पास आरडीएस में ब्रेक हो रहा हो, आरडीएस में मेरे पास ब्रेक हो रहा हो, ठीक है, तो मतलब मैं वहाँ पे क्या बोल रहा था, मैं वहाँ पे क्या बोल रहा था, मेरे पास यहाँ पे कौन सा होगा, प्राइमरी Kinetic Isotope Effect होगा। और मेरे पास हाइड्रोजन और ड्यूटीरियम मेरे पास आरडीएस में मेरे पास चेंज नहीं हो रहा हो तो वहाँ पे क्या होगा, सेकेंडरी Kinetic Isotope Effect होगा। तो मेरे पास यहाँ पे देखो एलिमिनेट करूँ मैं प्राइमरी को तो मेरे पास हाइड्रोजन और ड्यूटीरियम आरडीएस में यहाँ पे हाइड्रोजन और ड्यूटीरियम का कोई यहाँ पे तो एक्सचेंज नहीं हो रहा ना, मतलब कोई ब्रेक नहीं हो रहा, तो मतलब जो हाइड्रोजन और ड्यूटीरियम यदि ब्रेक नहीं हो रहा तो मेरे पास काइने one degree primary kinetic isotope effect तो नहीं है। तो इसका मतलब कौन सा हो गया, सेकेंडरी Kinetic Isotope Effect हो गया। अब मैंने यहाँ पे ये मान लो पहले वाले को एलिमिनेट करके मैं इसको बोल रहा हूँ कि सेकेंडरी Kinetic Isotope Effect हो गया, ठीक है। अब मैं पूछूं कि मेरे पास ये किस पाथ से रिएक्शन गई होगी, मतलब मेरे पास डायरेक्ट एस एन टू हुई होगी, डायरेक्ट एस एन टू हुई होगी या डायरेक्ट एस एन वन हुई होगी, डायरेक्ट एस एन वन हुई होगी। तो देखो फिर से वही बात आ गई। अब यहाँ पे हम इसको ये भी पता लगा सकते हैं एस एन वन से गई है या एस एन टू से गई है। यदि मैं बोल रहा हूँ कि मेरे पास यहाँ पे Kinetic Isotope Effect Primary नहीं है तो सेकेंडरी हो गया, यहाँ पे क्वेश्चन हो गया मेरे पास सेकेंडरी काइनेटिक आइसोटोप हो गया। और सेकेंडरी में हम एक बात तो कर रहे थे, मेरे पास हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम पार्टिसिपेट नहीं करना चाहिए आरडीएस में, ठीक है। दूसरा हम बोल रहे थे कि यहाँ पे क्या हो गया, हाइब्रिडाइजेशन, हाइब्रिडाइजेशन अपने पास क्या होना चाहिए, चेंज होना चाहिए। तो इसका मतलब मैं बोल दूँ कि यदि मेरे पास एस एन टू से जाएगी, एस एन टू से जाएगी मेरे पास, तो हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा मेरे पास, हाइब्रिडाइजेशन मेरे पास क्या होगा, यहाँ पे चेंज नहीं होगा। यहाँ पे देखो आप वो होता है अपने पास जो ट्रांजिशन स्टेट होती है, ट्रांजिशन स्टेट होती है वो अलग बात है यहाँ पे कि भाई टीबीपी फॉर्म हो जाती है। लेकिन मैं बोल दूँ कि यहाँ पे मैं कार्बोकेटाइन फॉर्म कर दूँ मैं एक बार के लिए, यहाँ पे देखो कार्बोकेटाइन फॉर्म कर दूँ मैं, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज फॉर्म कर दूँ, यहाँ पे ये सी एच थ्री है, ठीक है, यहाँ पे ये मेरे पास क्या है, सी एच थ्री है। तो यहाँ पे हाइब्रिडाइजेशन चेंज हो गया मेरे पास, हाइब्रिडाइजेशन चेंज हुआ ना नहीं हुआ, कि मेरे पास यहाँ पे क्या था, ये एस पी थ्री था, और यहाँ पे मेरे पास ये क्या हो गया, ये यहाँ पे देखा जाए तो ये क्या हो गया मेरे पास एस पी टू है गया। तो इसका मतलब मेरे पास ये एस इस पाथ से भी जा सकती है, मेरे पास क्या है, इस पाथ से भी जा सकती है, ठीक है। यहाँ पे अब उसका रीजन क्यों बोल रहा हूँ कि यहाँ पे कार्बोकेटाइन फॉर्म हो सकता है या नहीं हो सकता। मेरे पास देखो पोलर सॉल्वेंट दे रखे हैं, यहाँ पे पोलर सॉल्वेंट दे रखे हैं, यहाँ पे पोलर सॉल्वेंट दे रखे हैं, ठीक है। और एक चीज़ और बोल सकता हूँ, मेरे पास यहाँ पे पहली चीज़ तो बोल रहा हूँ मेरे पास पोलर सॉल्वेंट दे रखे हैं। दूसरा मैं बोल सकता हूँ कि मेरे पास जो ये पॉजिटिव चार्ज हो रहा है वो किससे, मतलब जो ये अपने पास जो ये रिंग है उससे स्टेबलाइज हो रहा है, ये क्या हो रहा है, स्टेबलाइज हो रहा है, इससे स्टेबलाइज हो रहा है। तो यहाँ पे हम बोल सकते हैं कि यहाँ पे अपने पास कौन सी रिएक्शन हो सकती है, एस एन वन रिएक्शन हो सकती है। किसके अकॉर्डिंग बता रहे हैं हम, पोलर सॉल्वेंट के अकॉर्डिंग बता रहे हैं यहाँ पे, और अपने पास कार्बोकेटाइन की स्टेबिलिटी के अकॉर्डिंग बता रहे हैं, ठीक है। जबकि यदि मेरे पास यही चीज, यही चीज मैं बोल दूं कि मेरे पास यहाँ पे स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल है, स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल है, तो मेरे पास कौन सी रिएक्शन होगी, एस एन टू रिएक्शन होगी, नॉन पोलर एप्रोटिक सॉल्वेंट है, पोलर एप्रोटिक सॉल्वेंट में मेरे पास कौन सी रिएक्शन होगी, एस एन टू रिएक्शन होगी। और उसके केस में हम यहाँ पे ट्रांजिशन स्टेट हमसे पूछी जाए तो इसके मतलब कौन सा हो रहा था, टीबीपी हो रहा था। तो टीबीपी में भी अपने पास हाइब्रिडाइजेशन चेंज हो रहा है, नहीं हो रहा, हाइब्रिडाइजेशन चेंज हो रहा है। और वही अपने पास कौन सी स्टेप होती है, वो आर डी एस स्टेप होती है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि हम कैसे डिफाइन कर रहे हैं कि आप मतलब मेरे पास यहाँ पे सेकेंडरी है या प्राइमरी है, कौन सी रिएक्शन जा रही है, कौन सी रिएक्शन नहीं हो रही, ठीक है। तो यहाँ पे हम ये देख सकते हैं। तो यहाँ पे आंसर क्या आ गया अपने पास, secondary kinetic isotope isotope effect आ गया, ठीक है। अब मैंने यहाँ पे एक बार के लिए एक और क्वेश्चन लिया हमने यहाँ पे, तो उस क्वेश्चन को पहले हम सोल्व कर लेते हैं यहाँ पे। तो इस क्वेश्चन को देखा जाए मेरे पास यहाँ पे, इस क्वेश्चन में मेरे को पूछा है कि मेरे पास यदि प्राइमरी है या सेकेंडरी काइनेटिक आइसोटोप इफेक्ट है। यदि मैं बात करूँ कि मेरे पास ये वाला ग्रुप कौन सा है, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज है तो बोल सकता हूँ यहाँ पे लिविंग ग्रुप होगा, ये एक तरह से लिविंग ग्रुप होगा, ठीक है। ये क्या हो सकता है मेरे पास, ये एज ए लिविंग ग्रुप हो सकता है, मैं यहाँ पे हेलोजन भी होगा, कोई और कोई ग्रुप भी हो सकता है, ठीक। अब देखो यहाँ पे ये है मेरे पास, ठीक। अब मेरे पास इसका प्रोडक्ट फॉर्म किया मैंने, तो प्रोडक्ट में मेरे पास क्या है, के ओ एच दे रखा है मेरे पास, के ओ एच होगा। तो यहाँ पे कोई इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर तो है नहीं ऐसा कि यहाँ पे जिसपे ओ एच डायरेक्ट जाके अटैक कर दे। तो यहाँ पे देखो के ओ एच और इन द प्रेजेंस ऑफ अपने पास सॉल्वेंट भी दे रखा है, इसी का, इसी का कोई सॉल्वेंट दे रखा है। तो मेरे पास कौन सी रिएक्शन होगी यहाँ पे, ये कौन सी रिएक्शन होगी, एलिमिनेशन रिएक्शन होगी, एलिमिनेशन रिएक्शन होगी क्योंकि टू पी प्लस फैक्टर होगा, टू पी प्लस फैक्टर होगा यहाँ पे, तो एलिमिनेशन रिएक्शन होगी। और एलिमिनेशन रिएक्शन होगी तो यहाँ पे क्या रहेगा, यहाँ पे कोई हाइड्रोजन ड्यूटेरियम रहा, ये यहाँ से अपस्टेट करेगा, ये इधर मूव करेगा और इसको निकाल देगा। तो मैं बोल सकता हूँ कि कुछ ऐसा फॉर्म हो गया होगा मेरे पास, यहाँ पे मेरे पास ये कुछ ऐसा फॉर्म हो गया होगा, यहाँ पे मेरे पास एन ओ टू ग्रुप है, यहाँ पे मेरे पास क्या है, एन ओ टू ग्रुप है, ठीक है। तो एक तो मेरे पास ये वाला फॉर्म हो गया। अब मेरे को ये डिफाइन करना है कि मेरे पास इसमें कौन सी गई है, कौन सी रिएक्शन है, इसमें ई वन है, ई टू है, ई वन सी बी है, और मेरे पास के एच अपॉन के डी की वैल्यू कितनी है, मतलब ये प्राइमरी है या सेकेंडरी काइनेटिक आइसोटोप इफेक्ट है, ठीक। तो देखो इसमें देखा जाए, इसमें मतलब कौन सा काइनेटिक आइसोटोप इफेक्ट है कौन सा नहीं है, पहले तो ये चीज़ देखा जाए। तो इसके अंदर पहले ये देखेंगे हम, पहले तो ये देखेंगे भाई ई वन है या ई टू है या E one C B reaction है, ठीक है। यदि मैं ई टू की बात करूँ, मैं ई टू की बात करूँ तो मैं बोलता हूँ कि मेरे पास जो हाइड्रोजन है, मतलब मेरे पास जो लिविंग ग्रुप है, जो मेरे पास जो लिविंग ग्रुप है वो इतना अच्छा नहीं होना चाहिए, इतना अच्छा नहीं होना चाहिए। देखो यहाँ पे हम इसको समराइज कर रखा है हमने पास। ई वन ई टू की बात कर रहा हूँ मेरे पास, जो ई टू की बात करूँ, ई टू की बात करूँ तो यहाँ पे देखो यहाँ पे बोला था कि अपने पास जो लिविंग ग्रुप होना चाहिए वो एंटी होना चाहिए, ठीक है। और जो लिविंग ग्रुप होता है कि वो इतना भी नहीं होना चाहिए कि पहले ही ब्रेक कर जाए, मतलब पहले ही ब्रेक कर जाए ऐसा भी नहीं होना चाहिए। यहाँ पे ई वन की बात करूँ तो ई वन में बोला था कि मेरे पास क्या होना चाहिए, गुड लिविंग ग्रुप होना चाहिए। ई वन में मेरे पास क्या होना चाहिए, गुड लिविंग ग्रुप होना चाहिए। और ई वन सी बी की बात करूँ मेरे पास तो ई वन सी बी में हमने क्या बोला था कि जो कार्ब एनाइन फॉर्म हो मेरे पास, जो कार्ब एनाइन फॉर्म हो वो स्टेबलाइज हो किससे, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप से, ठीक है। और पुअर लिविंग ग्रुप होना चाहिए, पुअर लिविंग ग्रुप होना चाहिए। तो यदि मैं देखो यहाँ पे देखा जाए मेरे पास, यदि मैं देखो सारी कंडीशन में यहाँ पे क्या करता हूँ, मैं पहले सबको मिटा देता हूँ एक बार के लिए यहाँ पे, ठीक है। और मैं सारी ही एक एक चीज़ को मतलब एक एक को मतलब डील करता हूँ यहाँ पे कि क्या है क्या नहीं है। आपको E one, E one, E one, E two और ई वन सी बी का रोल भी समझ में आ जाएगा कि ई वन और ई टू और ई वन सी बी को कैसे मैंने हमने डिफाइन किया। देखा जाए तो ये क्वेश्चन मैंने पहले ही अपने ग्रुप में यहाँ पे शेयर कर रखा था, आपसे पूछा था कि ई वन होगी या ई टू होगी या ई वन सी बी होगी। तो मैं यहाँ पे आपको ये बता देता हूँ कि ई वन है या ई टू है या ई वन सी बी है, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, स्टार्ट करते हैं। पहले हम ई वन की डील कर रहे हैं। ई वन को देखा जाए अपने पास तो ई वन में हमने क्या लिख रखा है कि अपने पास क्या होना चाहिए कि carbocation stabilise by electron donating group. यहाँ पे यदि मैं यहाँ पे देखा जाए कि ये मेरे पास क्या हो गया, मान लो कि ई वन में मेरे पास ये लिविंग ग्रुप निकल रहा है तो यहाँ पे क्या होगा, कार्बोकेटाइन फॉर्म होगा, कार्बोकेटाइन फॉर्म होगा। और ये कार्बोकेटाइन किससे मतलब मेरे पास स्टेबलाइज होना चाहिए, ये कार्बोकेटाइन किससे स्टेबलाइज होना चाहिए, कोई मेरे पास इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप से। यहाँ पे तो ये वाला ग्रुप तो मेरे पास इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है ना, एनओ टू ग्रुप लगा दिया मैंने, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप हो गया, तो मैं बोल दूँ कि ई वन तो मेरे पास नहीं होने वाली, ई वन मेरे पास नहीं होने वाली, ठीक है। ये बात मैंने यहाँ से कर ली। सेकंड की बात करूँ मैं, सेकंड की बात करूँ तो सेकंड में मैंने क्या बोल रखा है यहाँ पे कि जो मेरे पास जो मतलब लिविंग ग्रुप है, जो लिविंग ग्रुप है वो ऐसा होना चाहिए कि एंटी होना चाहिए पहली बात तो, ठीक है, एंटी होना चाहिए। और जो पहली स्टेप में लिख रखा है हमने बोला है C H break C C pi form और leaving group all are the same time, मतलब ये दोनों सेम टाइम पे होना चाहिए, ठीक है। अब ये बात यहाँ पे ई टू की बात में पहले ई टू की बात लिख रहे हैं हम यहाँ पे। ई टू में हम देख सकते हैं कि पहले जो हाइड्रोजन और जो अपने पास जो लॉन्ग ग्रुप है वो क्या होना चाहिए, एक दूसरे के एंटी होना चाहिए, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे हमें दिक्कत आ रही है ई टू और ई वन सी बी में हम डिफाइन नहीं कर, ई वन को तो हमने एलिमिनेट कर दिया, ई वन सी बी और ई टू को हम डिफाइन नहीं कर पा रहे हैं यहाँ पे। तो देखो ई वन सी बी की कंडीशंस देखें हम, ई टू में तो हमारे पास कोई ऐसी कंडीशन नहीं है लिविंग ग्रुप कैसा है कैसा नहीं है। यदि मैं ई वन सी बी की बात करूँ मैं, ई वन सी बी की बात करूँ तो मैं बोल सकता हूँ कि मेरे पास जो कार्ब ए नाइन फॉर्म हो रहा है वो carbon and electron withdrawing group की वजह से मेरे पास क्या होना चाहिए, यहाँ पे स्टेबलाइज होना चाहिए। कि मतलब मेरे पास यदि मैं यहाँ पे ए नाइन फॉर्म कर दूँ तो मेरे पास इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है ये इधर, उससे स्टेबलाइज होना चाहिए, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप स्टेबलाइज होना चाहिए उससे, ठीक है। तो मतलब मैं बोल सकता हूँ कि मेरे पास इस, इसको मतलब जो पहली ये वाली स्टेप है उसको मेरे पास यहाँ पे क्या किया, इसने फॉलो किया है। दूसरा बोला है कि अपने पास पुअर लिविंग ग्रुप होना चाहिए, तो ये वाला अपने पास क्या है, पुअर लिविंग ग्रुप है, poor living group, living group तो है लेकिन ये क्या है, पुअर लिविंग ग्रुप है, ठीक है। यहाँ पे ये बात यहाँ पे ये देख सकते हैं। तो मतलब बोल सकता हूँ ई वन सी बी की अपने पास यहाँ पे क्या है, ये ज़्यादा फॉलो कर रहा है, मतलब दोनों ही जो कंडीशन है उसको फॉलो कर रहा है अपने पास। तो हम बोल सकते हैं कि जो ये वाली रिएक्शन है, जो ये वाली रिएक्शन है वो अपने पास क्या है, यहाँ पे E one C B reaction है, E one C B reaction है। और ई वन सी बी में हमें पता है कि हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम पहली स्टेप में निकल जाते हैं अपने पास, किसमें निकल जाते हैं अपने पास, यहाँ पे पहली स्टेप में निकल जाते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो अपने पास यहाँ पे कौन सा इफेक्ट हो जाएगा, यहाँ पे देखा जाए तो मतलब के एच अपॉन के डी की वैल्यू कितनी आ जाएगी यहाँ पे, यहाँ पे प्राइमरी काइनेटिक आइसोटोप इफेक्ट हो जाएगा, प्राइमरी काइनेटिक आइसोटोप इफेक्ट हो जाएगा, क्योंकि अपने पास जो हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम है वो पहली ही स्टेप में अपने पास निकल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे हम ये देख सकते हैं। और, और हम जो लास्ट वाला क्वेश्चन है उसको डील करें, हम लास्ट वाले क्वेश्चन को हम डील करें तो हमारे पास फिर से हमें वही कंडीशंस दे रखी है, मतलब एलिमिनेशन होगा, हाइड्रोजन यहाँ से अपस्टेट होगा अपने पास। अब फिर से यहाँ पे हमें ये डिफाइन करना है कि यहाँ पे कौन सी रिएक्शन होगी, ई वन होगी, ई टू होगी या मेरे पास ई वन सी बी होगी, ठीक है। यदि ई वन की बात करूँ तो ई वन में मेरे पास क्या होना चाहिए, पॉजिटिव चार्ज फॉर्म होना चाहिए और वो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप की वजह से मेरे पास क्या स्टेबलाइज होना चाहिए। यहाँ पे मैंने मान लो कि ये पहला ई वन की डील करूँ मैं, ई वन की देखा जाए तो मेरे पास यहाँ पे मेरे पास बोल दूँ कि मैंने यहाँ पे ये क्या कार्बोकेटाइन फॉर्म कर दिया, यहाँ पे यहाँ पे मैंने कार्बोकेटाइन फॉर्म कर दिया, यहाँ पे ये है। तो मैं बोल सकता हूँ मेरे पास ऐसा तो कोई ग्रुप है नहीं, ऐसा तो कोई ग्रुप है नहीं कि मेरे पास यहाँ पे इसको स्टेबलाइज कर रहा हूँ। यदि मेरे पास यहाँ पे कोई O C S three group लगा दूँ, मैं O C S three group लगा दूँ, तो मैं बोल सकता हूँ कि मेरे पास यहाँ पे ई, ई वन के चांस है, ई वन के चांस है, ठीक है। पहली, क्योंकि यहाँ पे देखो गुड लिविंग ग्रुप होना चाहिए और गुड लिविंग ग्रुप के लिए मैं बोल सकता हूँ कि मेरे पास आई हो और O C S three, O C S three group हो तो हंड्रेड परसेंट मेरे पास क्या होगा, ई वन रहेगी, यहाँ पे हंड्रेड परसेंट ई वन रहेगी। लेकिन आयोडीन के बाद में अपने पास बी आर आता है, फिर वहाँ पे सी एल आ सकता है, सी एल आता है। तो बोल सकता हूँ कि यहाँ पे लिविंग ग्रुप उतना अच्छा नहीं है जितना अपने पास आई है, उतना अच्छा नहीं है जितना आई है, ठीक है। तो मतलब पहला जो ई वन का केस है वो तो मेरे पास पहले ही यहाँ पे क्या हो गया, ये कैंसिल हो गया, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, पहले ई वन सी बी की बात कर लेता हूँ मैं। ई वन सी बी में देखा जाए, ई वन सी बी में देखा जाए तो ई वन सी बी में हम बोल सकते हैं कि अपने पास क्या होगा, यहाँ पे हमने अभी बात की थी ई वन सी बी में अपने पास क्या होना चाहिए, कार्बोकेटाइन फॉर्म होना चाहिए, कार्बोकेटाइन फॉर्म होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे देखा था ना हमने कि सॉरी कार्ब ए नाइन अपने पास स्टेबलाइज होना चाहिए, यहाँ पे सॉरी कार्बोकेटाइन नहीं, कार्ब ए नाइन अपने पास क्या होना चाहिए, यहाँ पे स्टेबलाइज होना चाहिए। कहाँ पे, कहाँ की बात कर रहे हैं हम, यहाँ पे हम इसकी बात कर रहे हैं, यहाँ पे इसकी बात कर रहे हैं, यहाँ पे ये सी एल है, यहाँ पे ये सी एल है, यहाँ पे सी एच थ्री है मेरे पास, यहाँ पे मेरे पास क्या है सी एच थ्री है, और मेरे पास यहाँ पे डबल बॉन्ड है, और बोल रहे हैं कि अपने पास यहाँ पे जो ये वाला है ई वन सी बी में ये कार्ब एनाइन मेरे पास स्टेबलाइज होना चाहिए। यदि मैंने यहाँ पे कार्ब एनाइन बना दिया तो ये इतना ज़्यादा स्टेबल है, ये इतना ज़्यादा स्टेबल है कि ये क्या करेगा, रेजोनेट कर लेगा इधर। यदि मेरे पास एक बार रेजोनेट इधर पहले इस रिंग में कर लेगा, फिर इस रिंग में कर लेगा। यहाँ पे ये रेजोनेंस की वजह से, रेजोनेंस की वजह से यदि मैंने कार्ब एनाइन फॉर्म भी कर दिया, कार्ब एनाइन फॉर्म भी कर दिया मेरे पास, तो ये एलिमिनेशन के लिए, एलिमिनेशन के लिए मेरे पास अवेलेबल ही नहीं रहेगा, अवेलेबल ही नहीं रहेगा तो मेरे पास एलिमिनेशन होगा ही नहीं, एलिमिनेशन होगा ही नहीं, यहाँ पे ये इसी में रोटेट करता रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे बोल सकता हूँ कि मेरे पास ये ई वन सी बी को प्रीफर नहीं करेगा, ई वन सी बी को भी प्रीफर नहीं करेगा, ठीक है। अब मेरे पास दूस एक ऑप्शन बचता है, कौन सा ऑप्शन बचता है मेरे पास यहाँ पे ई टू हो जाए यहाँ पे, तो ये क्या करेगा, हाइड्रोजन यहाँ पे आएगा, इस पे अटैक करेगा और इसके यहाँ पे निकाल देगा यहाँ पे, ठीक है। तो मेरे पास यहाँ पे कौन सी रिएक्शन होगी, ई टू रिएक्शन होगी। अब ऐसे लग रहा होगा कि सर को आंसर पता है इसलिए वो उसी चीज़ को फिट करना चाह रहे हैं, तो देखो ऐसा नहीं है। मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे मान लो कि मैंने यहाँ पे कार्ब एनाइन फॉर्म कर दिया, ठीक है। अब वो कार्ब एनाइन मेरे पास अवेलेबल ही नहीं रहेगा, वो इसको एरोमेटिक बना देगा, यहाँ पे एरोमेटिक बना देगा, तो वो क्या करेगा, यहाँ पे देखो देखा जाए यदि एक बार के लिए मैं आपको बना के दिखाऊँ मेरे पास, तो यहाँ पे मैंने मान लो कि यहाँ पे देखो ये क्या है, यहाँ पे डबल बॉन्ड है मेरे पास, यहाँ पे मेरे पास सी एच थ्री है, यहाँ पे मेरे पास सी एच थ्री है, यहाँ पे मेरे पास डबल बॉन्ड फॉर्म हो जाएगा। प्रोडक्ट तो मेरा कुछ ऐसा ही फॉर्म होगा ना, प्रोडक्ट मेरे पास ऐसा कुछ फॉर्म हुआ, ठीक है, ये मेरे पास प्रोडक्ट ऐसा कुछ फॉर्म हुआ। तो यहाँ पे ये कौन सा हो गया, क्वासी एरोमेटिक हो गया, क्वासी एरोमेटिक हो गया। और क्वासी एरोमेटिक से एज कंपेयर टू देखा जाए एरोमेटिक, तो एरोमेटिक ज़्यादा हो, aromatic compound quasi aromatic compound से ज़्यादा एरोमेटिसिटी होती है उनमें, ठीक है। तो मतलब बोल सकता हूँ कि मेरे पास यहाँ पे नेगेटिव फॉर्म हो गया मेरे बार एक बार के लिए, तो वो रिंग वहाँ पे उस रिंग में ही पार्टिसिपेट करता रहेगा, रिंग में ही पार्टिसिपेट करता रहेगा, ठीक है। तो इसका मतलब मेरे पास क्या हो गया, यहाँ पे ई टू रिएक्शन होगी, ई वन यहाँ पे ई वन सी बी नहीं होगी, ठीक है। यहाँ पे हम ये देख सकते हैं। और एक चीज़ और बोल दूं मैं कि सपोज करो मेरे पास जो क्लोरीन है, क्लोरीन है, चलो ठीक है, यहाँ पे लिविंग ग्रुप है, अच्छा लिविंग ग्रुप है, ठीक है, मतलब अच्छा इन the iodine के कंपैरिजन में तो मेरे पास कम है लेकिन अच्छा है, ठीक है। यदि मैं यहाँ पे ऐसा लिविंग ग्रुप लगा दूँ, ऐसा ऐसा लिविंग ग्रुप लगा दूँ मैं यहाँ पे कि वो क्या हो, मतलब मेरे पास वो क्या हो, मतलब मेरे पास यहाँ पे मतलब ऐसे इजी वे में नहीं निकल रहा हो, मतलब मेरे पास हाइड मतलब जो नेगेटिव फॉर्म हो रहा उसी से मतलब वो पुश करके निकल रहा हो, ठीक है। तो यहाँ पे बोल सकता हूँ उसके केस में मैं बोल सकता हूँ मेरे पास क्या हो सकती है, ई वन सी बी हो सकती है कि, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे मेरे पास एक कंडीशन और आ जाएगी, कौन सी कंडीशन पुअर लिविंग ग्रुप हो जाएगा। मतलब यदि पुअर लिविंग ग्रुप हो गया और मेरे पास कार्बेनाइन भी स्टेबलाइज हो गया तो इसका मतलब मेरे पास दोनों दोनों को क्या कर रहा है, फुलफिल कर रहा है, तो वहाँ पे मैं बोल सकता हूँ कि ई वन सी बी होने के मेरे पास ज़्यादा चांस है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे ये बता सकता हूँ। तो यदि मेरे पास यहाँ पे ई टू है, यदि मेरे पास ई टू है तो मेरे पास के एच अपॉन के डी की वैल्यू क्या आएगी, मेरे पास आर डी एस में मेरे पास क्या हो रहा है, हाइड्रोजन या ड्यूटेरियम में अपने पास क्या हो रहा है, हाइड्रोजन और मेरे पास ड्यूटेरियम क्या हो रहा है, मेरे पास यहाँ पे पार्टिसिपेट कर रहा है। तो इसका मतलब मैं बोल सकता हूँ कि मेरे पास हाइड्रोजन ड्यूटेरियम पार्टिसिपेट करा आर डी एस में, तो मेरे पास प्राइमरी Kinetic Isotope Effect हो गया, प्राइमरी Kinetic Isotope Effect हो गया। और इसकी ऑब्जर्व कितनी गई की गई, Kinetic Isotope Effect की वैल्यू 7.1 ऑब्जर्व की गई। तो इसका मतलब ध्यान रखना अपने पास कि ऐसे जो अपने पास ऐसा सिस्टम आता है, वैसे तो मैंने ये क्वेश्चन भी शेयर किया है अपने ग्रुप में, ठीक है। तो ये ऐसे जब क्वेश्चन आ जाए तो उनमें हमें पहले देखना है कि अपने पास कौन सी रिएक्शन जा रही है, कौन सी नहीं जा रही, ठीक। देखा जाए तो यदि मेरे पास ई वन सी बी जाए, ई वन सी बी जाए या मेरे पास ई टू जाए, दोनों में मेरे पास प्राइमरी Kinetic Isotope Effect ही होगा ना। मेरे पास कौन सा होगा, मेरे पास प्राइमरी Kinetic Isotope Effect ही होगा देखा जाए, क्योंकि मेरे पास हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम में मेरे पास क्या रहेंगे यहाँ पे आर डी एस में मेरे पास यहाँ पे पार्टिसिपेट करेंगे, ठीक है। तो मेरे पास यहाँ पे कौन सी रिएक्शन हो गई है, मेरे पास ई टू रिएक्शन हो गई, ठीक। तो आज का चैप्टर हम यहीं क्लोज करते हैं। यदि आपको कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख देना, ठीक है। Thank you for watching the video.